आई होप आप सब लोगों ने आज थोड़ा सा पढ़ के लाया होगा जो भी चीज़ें हैं फर्स्ट यूनिट के अंदर जिनको हमने अभी तक देख लिया था। आज हम इसमें लगभग 25-30 क्वेश्चन देखेंगे और उनसे हम और भी क्वेश्चन कोशिश करेंगे कि उनसे बन जाएं। तो जिस तरीके से आपको यूजीसी नेट में प्रश्न पूछे जाते हैं ठीक वैसे ही तरीके से मैंने यहाँ पर कोशिश की है आप आप लोगों के लिए प्रश्न तैयार करने की। बाकी आप लोग और भी चीज़ें देखते रहिए। वैसे तो आपके पास बहुत सारा कंटेंट मैंने ऑलरेडी दे दिया है, चाहे वो 2004 से लेकर के 20 तक के प्रश्न हो या फिर प्रीवियस ईयर के पेपर हों, है ना, उनको एक बार देखिए। जो अभी लेटेस्ट 20 के बाद के भी पेपर हैं उनको भी देखते रहिए, ठीक है। Good morning Harish. तो फिलहाल हम स्टार्ट कर लेते हैं, बाकियों ने आना होगा तो ठीक है, नहीं आना होगा तो फिर रिकॉर्डिंग में उनको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो फिलहाल देखिए इसमें हमारा जो पहला हिंदी भाषा का उद्भव और विकास, इस टॉपिक को हम करेंगे और आपको अपना आंसर जो है वो पोल के जरिए करना है। Good morning Sarita. चलिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है एंड आप कोई भी इसमें चैट सेक्शन में अपना आंसर नहीं करेगा, जो आपको पोल दिखेगा वहां पर करना है, ठीक है। यहां पर देखिए, यहां पर क्या पूछा है आपसे, इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सी मान्यताएं सही हैं और इस तरीके के प्रश्न ही आपको यूजीसी नेट में आपने देखा होगा कि पूछे जाते हैं और सामने आपको इस तरीके का कूट दिया रहता है, ठीक है, और आपको पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी मान्यताएं सही हैं और कौन सी गलत हैं। पहले इसको समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम पोल देते हैं आपको कि क्या है इसमें। पहली चीज आपको याद रख लेनी है कि आकृति मूलक वर्गीकरण का आधार शब्द है, ये पहला जो वाक्य है, ठीक है। दूसरी मान्यता क्या है कि इस वर्गीकरण का आधार, वर्गीकरण के आधार पर सभी भाषाएं वियोगात्मक हैं। आकृति मूलक वर्गीकरण सबसे पहले ई एफ आर हार्नले ने किया और आकृति मूलक वर्गीकरण अयोगात्मक और संयोगात्मक दो आधारों पर किया जाता है। तो आपने बताना है कि इन मान्यताओं में से सही कौन है और यहां पर आपके पास चार विकल्प हैं। क्या दो और तीन और चार सही हैं, या फिर दो और चार सही हैं, या फिर एक और तीन, या फिर केवल एक और चार। तो चलिए ये रहा आपके सामने आपके लिए पोल। आई होप कि आप क्वेश्चन को सही तरीके से समझ गए होंगे। टाइम कितना चाहिए, थर्टी सेकंड चाहिए या फिर सिक्सटी सेकंड चाहिए, वो भी बता दीजिए। तीस सेकंड में हो जाएगा, ये हो जाना चाहिए अब, क्योंकि अब आपके पास मैंने खुद ही इसको पढ़ लिया है। ये रहा आपके पास थर्टी सेकंड्स का पोल और इसमें आप लोग अपना जो आंसर है वो कर सकते हैं। तो यहाँ पर वैसे आसान है ये प्रश्न और बिल्कुल हमने इसको अच्छे तरीके से किया है। देखना, अभी तक सिर्फ कुछ ही लोगों ने आंसर किया है, बाकी लोग अभी नहीं कर रहे हैं। देखिए बिल्कुल इजीली आप इसको समझेंगे और आंसर करेंगे, है ना।
कम लोग कर रहे हैं आंसर, क्या बात है, शाबाश शाबाश। यामिनी अनिता वर्मा, बहुत बढ़िया। एंड बाकी लोग भी इसको ठीक कीजिए जो लोग क्लास में हैं, और कुछ लोग आंसर नहीं कर रहे हैं, है ना, तो वो लोग भी आंसर करने की कोशिश कीजिए क्योंकि ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है देखना। धीरज, सरिता एंड संगीता मीणा, आप भी आंसर कर आंसर कीजिए तभी ठीक रहेगा। ठीक है, आकृति मूलक वर्गीकरण का आधार जो है ये क्या है आपका? शब्द रचना यानी कि पद रचना, एक ही चीज है देखना। ठीक है, ये रहता है। इसका मतलब है कि पहला जो आपका सही हो जाएगा, तो यहां पर भी है, यहां पर भी है। अब दूसरा है, इस वर्गीकरण के आधार पर सभी भाषाएं वियोगात्मक है, तो ये क्या है? ये गलत है। मतलब आकृति मूलक वर्गीकरण के आधार पर समस्त भाषाएं वियोगात्मक नहीं हो सकती, कुछ आपकी संयोगात्मक भी होती हैं। ठीक है, कुछ आपकी योगात्मक है, कुछ आपकी अयोगात्मक है। तो इसका मतलब है कि जो ये वाला विकल्प है वो गलत है और चौथे वाला जो है वो सही हो जाएगा। और आकृति मूलक वर्गीकरण का जो सबसे पहले वर्गीकरण किया था वो ई एफ आर हार्नले ने नहीं बल्कि प्रोफेसर श्लेगल ने किया था। जो लोग इसको गलत कर रहे हैं वो लोग इसको ठीक कर लीजिएगा। प्रोफेसर श्लेगल, इन्होंने किया था सबसे पहले आकृति मूलक वर्गीकरण। अब ध्यान ध्यान देना आपने कि प्रोफेसर श्लेगल जो रहे ये कहां से थे? बॉन विश्वविद्यालय जर्मनी में संस्कृत के प्रथम ये आचार्य रहे। ठीक है, इसको आपने याद रख लेना है। और ई एफ आर हार्नले, इसने क्या किया था? ई एफ आर हार्नले ने आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का वर्गीकरण सबसे पहले किया था। तो ये एक छोटा सा अंतर है इनमें देखना, ये चीज आपको ध्यान रख लेनी है। और जो आपका आकृति मूलक वर्गीकरण है इसके आधार पर क्या है, इसके आधार पर जो भाषाएं दो तरीके से रहती हैं, जो यहां पर है देखिए, योगात्मक और संयोगात्मक। और इसी योगात्मक और संयोगात्मक में हमारी हिंदी आती है। संयोगात्मक के आगे दो भेद हो जाते हैं देखना, ठीक है, वियोगात्मक और कौन से आपके संयोगात्मक, ठीक है, यानी कि जिसको हम योगात्मक भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर आप इसको खाली योगात्मक भी लिखेंगे तो भी काम चल पड़ेगा। हालांकि इसमें और भी चीजें आपकी आती है, श्लिष्ट, प्रश्लिष्ट, अश्लिष्ट वाली, तो उनको भी आप देखेंगे, है ना। लेकिन हमने तो हिंदी तक पहुंचना, तो हिंदी हमारी क्या है, हिंदी हमारी योगात्मक और वियोगात्मक भाषा हो जाती है। ठीक है, तो इस बात को आप यहाँ पर थोड़ा सा याद रखिए। इस आधार पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा देखिए वो हो जाएगा केवल एक और चार ही इसमें क्या है, सही है। और इस तरीके से क्वेश्चन अगर आप लगातार करते रहेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा देखना, ठीक है, क्योंकि आपको पेपर में ऐसे ही प्रश्न रहेंगे। बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन यूजीसी नेट में कम रहेगा आपको, है ना, लेकिन फिर भी यहाँ से भी आप डायरेक्ट क्वेश्चन जो है वो बना सकते हैं, क्योंकि ये वाली जो लाइन है ये तो पहले पूछी गई है देखना पुराने पेपर में कि जो आपका आकृति मूलक वर्गीकरण का आधार क्या है, तो पद रचना या शब्द रचना जो है इसका आधार माना जाता है। ठीक है, संरचना के आधार पर, ठीक है, आप इसको कह सकते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, देखिए यहाँ पर लिखा है कामता प्रसाद गुरु ने भाषाओं को कितने भागों में बांटा है। अगर आपने लाइव क्लास में अच्छे से ध्यान दिया होगा तो आपको डेफिनेटली इस क्वेश्चन का आंसर पता रहेगा कि कामता प्रसाद गुरु जो रहे उन्होंने जितने भी विश्व की भाषाएं रही हैं उनको कितने भागों में बांटा है। चलिए देखते हैं कितने लोगों को ये चीज पता है और कौन-कौन लोग जो है वो इसको भूल चुके हैं। बहुत बढ़िया, क्योंकि जो आपकी वैश्विक भाषाएं हैं देखना, वहां से प्रश्न आपको जरूर रहता है। ठीक है, जो भाषा परिवार है यहां से भी आपको प्रश्न जो है वो पूछा ही जाता है, तो इसलिए बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको ध्यान रखना है कि आपके जो कितने भाषा परिवार जो है वो किसने माने हैं। <clears throat> शाबाश अनीता एंड यामिनी, बहुत बढ़िया, सबसे पहले आंसर किया है। एंड बाकी लोग भी कर लीजिए, बाकी लोग नहीं कर रहे हैं, जवाब कम लोग दे रहे हैं, इधर उधर गए हैं सारे अभी इस आंसर में। ठीक है, कुछ लोग जो है सी की तरफ गए हैं, कुछ लोग जो है डी की तरफ गए हैं। अब देखिए यहां पर पूछा था कामता प्रसाद गुरु के अनुसार, कामता प्रसाद गुरु हिंदी का पाणिनि, ठीक है, इन्होंने क्या बोला, इन्होंने विश्व की जो भाषाएं रही हैं उन्होंने इनको तीन वर्गों में विभाजित किया है। ठीक है, इस चीज को आपने यहां पर ध्यान रख लेना है, महत्वपूर्ण नाम है देखना जो आपका ये कामता प्रसाद गुरु रहे। ठीक है, पहल इसका विकल्प नंबर क्या हो जाएगा, विकल्प नंबर ए हो जाएगा। जो लोग तेरह और अठारह की तरफ गए हैं देखिए वो क्या था, तेरह और अठारह जो रहे हैं वो रहे हैं आपके भाषा परिवार जो अन्य विद्वानों ने माने हैं। ठीक है, तेरह किसने माने थे, भोलानाथ तिवारी ने माने हैं, देखना ये तेरह। एंड और भोलानाथ तिवारी के साथ एक और नाम था, वो क्या था, शाबाश कौन बताएगा, भोलानाथ तिवारी के, हाँ जी,
बोल्ट। सर हमबोल्ट का है वो नाम।
हाँ, हमबोल्ट ने भी तेरह माने हैं, जबकि फ्रीडरिश म्यूलर जो रहे देखिए उन्होंने कितने माने थे, उन्होंने ये संख्या जो है वो सौ मानी थी।
सौ भाषा परिवार माना।
ठीक है, उन्होंने सौ भाषा परिवार माने थे। सर्वमान्य मतानुसार क्या थे, सर्वमान्य मतानुसार जो है वो अठारह रहे हैं। ठीक है, ये चीज आपको यहाँ याद रखनी थी। लेकिन यहाँ पर कामता प्रसाद गुरु ने क्या कहा था देखना, इन्होंने बोला कि जो आपका आ, मतलब बिल्कुल जो प्रारंभिक भाषा थी वो कह रहा है कि उसका पता लगाना बहुत कठिन है कि भैया ये कहाँ से निकली हैं, लेकिन इतना इन्होंने जरूर कहा है कि जितनी भी भाषाएं हैं संसार की वो क्या है, तीन भागों में बांटी जा सकती हैं, जिसमें इन्होंने कौन कौन से भाग किए थे देखना। इन्होंने पहला जो भाग किया था वो क्या था, आर्य भाषा। यहां से लास्ट टाइम आपको प्रश्न पूछा था और ये हमने पीछे वाले पार्ट में आपके जो आपका हमने लास्ट टाइम वाला जो प्रश्न एक सॉल्व किया था देख कि किस यूनिट से कितने प्रश्न आए थे, इसमें हमने देखा था, तो वहां पर मैंने आपको बताया था और लाइव क्लास में भी बताया था कि इन्होंने तीन ही पार्ट किए हैं। तो पहला था आर्य भाषाएं, ठीक है। दूसरे नंबर पर कौन सा आता है देखिए, दूसरे नंबर पर इन्होंने रखा जो सामी भाषाएं, लेकिन उन्होंने इसको नाम दिया शामी। यहां से लास्ट टाइम प्रश्न पूछा गया था, देखिए शामी भाषाएं। तो इन शामी भाषाओं के अंतर्गत इन्होंने कौन कौन सी रखी थी देखना, वो भी इंपॉर्टेंट है। एंड तीसरे नंबर पर आपका आगे क्या आता है, तीसरे नंबर पर इन्होंने रखा तुरानी भाषाएं, ठीक है, तुरानी भाषाएं, ठीक है। तो ये आपको यहां पर ध्यान रख लेना है कि ये तीन क्या किए इन्होंने, ये तीन इन्होंने विश्व की भाषाओं के वर्गीकरण के मतलब इनको बांटा, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रख लेना है, इसलिए ये लास्ट के जो तीन ऑप्शंस हैं ये गलत हो जाएंगे और विकल्प नंबर ए आपका सही हो जाएगा। तो आपका काम ये रहेगा कि ये आर्य भाषाएं इसके अंतर्गत कौन कौन सी रही, शामी भाषाओं के अंतर्गत जो कामता प्रसाद गुरु ने कौन सी बताई हैं और तुरानी भाषाओं के अंतर्गत इन्होंने कौन कौन सी बताई। तो इसके लिए आपको कांता कामता प्रसाद गुरु का हिंदी व्याकरण जो इनका महत्वपूर्ण ग्रंथ है देखना, उसको देखना पड़ेगा। ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है देखना काम की, ठीक है। हिंदी व्याकरण कामता प्रसाद गुरु, और जिसके चलते इन्हें क्या कहा गया, हिंदी का पाणिनि भी कहा गया है। धीरज कह रहे हैं स्क्रीन शो नहीं हो रही है, बाकियों को हो रही है क्या? बाकी लोगों को स्क्रीन शो हो रही है? हम्म, क्या कह रहे हैं सीता?
हाँ जी सर, हो रही है।
हाँ धीरज एक बार रिजॉइन करके देखिए, एक बार आप रिजॉइन करके देखिए तो उसके बाद फिर आपको हो जाएगी शो आई थिंक, ठीक है। चलिए, तो आई होप कि ये प्रश्न आपने समझ लिया होगा कि क्या-क्या चीजें हैं, कौन से इसके तीन भेद हैं, और इसमें आगे वाला जो काम है वो अब आप स्वयं करेंगे कि इसमें क्या-क्या चीजें रहेंगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। यहाँ पर यहाँ पर पूछा गया है इब्रानी, अरबी, हबशी और हिब्रू, ये जो भाषाएं रही हैं किस परिवार की भाषाएं मानी जाती हैं, ठीक है। एक बार फिर से देख लीजिए, इसमें लिखा है ईरानी, सॉरी इब्रानी, अरबी, हबशी और हिब्रू, ये किस परिवार की भाषाएं हैं। चलिए देखते हैं कितने लोगों को ये बातें पता हैं। इसका आंसर बहुत आसान है और ये भी आपने पढ़ा हुआ है। चलिए देखते हैं कितने लोगों को इसका आंसर आता है और कितने लोग जो है इसमें अभी पिछड़ रहे हैं, ठीक है।
कुछ लोग आजकल क्लास में नहीं आ रहे हैं, है ना, रुचि नहीं आ रहे हैं क्लास में, राधिका भी क्लास से बाहर ही रह रहे हैं, है ना। तो ऐसे नहीं चलेगा, इसमें रेगुलरिटी के साथ आपको रहना पड़ेगा, क्योंकि जितना कंसिस्टेंस रहेंगे वो ही आपके लिए बेहतर रहेगा एंड तभी आप जो चीज़ों को समझ पाएंगे। अभी भले ही आपका क्वेश्चन गलत हो रहा है, कोई बात नहीं, लेकिन फाइनल एग्जाम में जब आप बैठेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। संगीता मीणा एंड यामिनी, बहुत बढ़िया, जल्दी आंसर कर लिया आपने एक एक सेकंड में। सीता ने भी और अनीता और हरीश, बहुत अच्छे। चलिए इसमें सब मतलब लगभग लगभग ठीक की ठीक किया है सबने। तो यहाँ पर देखिए, यही तो आपके कामता प्रसाद गुरु ने बताई हैं, ठीक है। यही क्या है जो कामता प्रसाद गुरु रहे, देखना उन्होंने यही चीजें तो बताई है। धीरज, आपको पोल शो नहीं हो रहा है क्या? ये नहीं होगा इसका, पोल में नहीं करना है आंसर आपने, सॉरी चैट सेक्शन में नहीं देना है आंसर, आपको पोल में ही करना है, ठीक है। तो यहाँ पर तुरानी तो नहीं होगा। देखिए तुरानी के अंतर्गत इसने क्या रखा था, तुरानी के अंतर्गत जो कामता प्रसाद गुरु ने रखी थी, देखना इसमें इसने मुगली हो गई, चीनी हो गई, ठीक है, और जापानी और द्राविड़ी परि जो भाषाएं हैं वो इसने क्या रखी थी, ये रखी हैं इसने, ठीक है। द्राविड़ी, द्राविड़ी होगा ये, द्राविड़ी, ठीक है। तो इनको आप याद रखिएगा। हालांकि इसने तुर्की को भी इसमें ही रखा है, ये भी आपको याद रख लेना है। जबकि हम बाकी विद्वान क्या कहेंगे, ये जो आपका यूराल अल्ताई परिवार है देखना, इसमें तुर्की को रखते हैं, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रख लेनी है। सामी परिवार की ये भाषाएं हैं जो आपका इब्रानी, अरबी, हबशी और हिब्रू। तो लगभग सब लोगों ने ये किया है, हालांकि ये हमने पहले भी डिस्कस किया था देखना, और यहाँ से प्रश्न आपको लास्ट टाइम पूछा भी गया था, शायद यही वाला प्रश्न था या कि कोई और सा था, लेकिन ये प्रश्न कुछ इस तरीके से ही था I think, जहां तक मुझे ध्यान है, ठीक है। तो इसको आप जरूर देखिए, भाषा परिवार से रिलेटेड इब्रानी, अरबी, हबशी और हिब्रू, ये क्या रहेंगी, सामी परिवार की भाषाएं रहेंगी, ठीक है। तो साथ ही साथ अगर हम आर्य भाषाओं की बात करें, यानी कि भारोपीय की बात करें, तो इसमें आप सब लोग जानते ही हैं देखना, इसमें आपका संस्कृत हो गया, प्राकृत हो गया, ठीक है, अंग्रेजी, फारसी, ग्रीक, लैटिन, ये जो भाषाएं रही हैं इनको आप इसमें याद रख लेते हैं आर्य परिवार की भाषाओं में, ठीक है। तो यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको बनता है देखना, उसको जरूर याद रखिएगा। हर बारी के एग्जाम में आपको यहाँ से जो प्रश्न है वो पूछा ही जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से शब्द अरबी का है, है या है, ठीक है। ये प्रश्न आपके लिए यहाँ पर है। तो चार यहाँ पर शब्द रखे गए हैं और इसमें आपको बताना है कि अरबी के शब्द इनमें से कौन सा है। चलिए देखते हैं कितने लोग जो हैं इसको ठीक करते हैं।
शाबाश। शब्दों से रिलेटेड भी आपको एक प्रश्न जो है वो जरूर पूछेगा, है ना। तो ये तो बिल्कुल आपको देखने ही पड़ेंगे और इनको आप तब तक देखते रहिए जब तक आपका एग्जाम हो नहीं जाता, क्योंकि अगर आप एक दिन में एक भी शब्द याद रखते हैं तो वो काम का शब्द आपके लिए हो सकता है। ठीक है, तो यहां से आपको बताना है कि जो आपके पास शब्द हैं इनमें से कौन से अरबी के शब्द हैं। मैक्सिमम टाइम आपको अरबी और फारसी ये दो प्रकार की भाषाओं के जो शब्द हैं वो जरूर पता होने ही चाहिए, क्योंकि हर बारी एग्जाम में या तो इनसे प्रश्न पूछते हैं या इनसे प्रश्न पूछ लेते हैं। ओहो हो, क्या बात है, क्या बात है, यहाँ पर अलग-अलग ही आंसर आ रहे हैं सबके। ठीक है, धीरज, सरिता एंड संगीता मीना तीनों आंसर नहीं कर रहे हैं, बाकी लोगों ने जो किया है वो कुछ गड़बड़ कर दिया। चलिए, आई थिंक ये आप लोगों ने पढ़ा ही नहीं अभी। कुर्सी और यतीम ये आपके क्या हैं, ये अरबी के शब्द हैं, मतलब एक और दो इसका क्या हो जाना था, सही आंसर होना था।
सर आंसर ही नहीं कर पा रहे हैं पोल में।
जबकि जो मोर्चा है, देख क्यों नहीं कर पा रहे हैं?
पता नहीं, मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में भी टैप किया था और इस वाले में भी टैप करने के बाद भी आंसर नहीं दिखा रहा है वो।
अच्छा, एक बार नहीं, बीच में एक बार आपका आंसर आया तो था।
जी सर, बस दो क्वेश्चन के आंसर मेरे आपने बताए हैं, फर्स्ट और फोर्थ का नहीं आया उसमें।
हम्म अच्छा, चलिए एक बार फिर से कोशिश कीजिए, अगले क्वेश्चन में देखते हैं। ठीक है, तो यहां पर देखिए ये जो आपका कुर्सी और यतीम है ये क्या हो जाएंगे, अरबी के हो जाएंगे। मोर्चा जो है ये फारसी में चला जाएगा और अलमारी जो है आपका पुर्तगाली का शब्द है। ठीक है, इनको आप याद रखिए, है ना। अब ये प्रश्न, अब इस प्रश्न से याद नहीं करना है, ये प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, और एग्जाम के लिए मैंने आपको पहले ही कहा है कि ऐसा नहीं करना है कि जो मैंने प्रश्न रखा वही आपको आएगा, आपको इस प्रश्न से आइडिया लेना है। आपको क्या करना है, इनडायरेक्टली इस प्रश्न से कहने का मतलब आपको यहाँ पर यह है कि आपको ये अरबी फारसी आपकी विदेशी भाषाओं के या तत्सम तद्भव शब्द हैं, यहां से प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए इनमें आप एक नजर जो है वो जरूर दौड़ाते रहिएगा, क्योंकि ये प्रश्न आपको पता ही है, पिछले जितने भी आपने एग्जाम देखे, तीन चार एग्जाम देख लिए, उनमें आपको इस प्रकार का प्रश्न जो है वो रहता ही रहता है। तो क्यों ना उस प्रश्न में मेहनत की जाए जहां पर आपको पता है कि वो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। ठीक है, इसको ध्यान से देखना है ना, यहां से प्रश्न आपको मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, भारोपीय परिवार के संबंध में जो गलत मान्यताएं हैं या जो गलत कथन है उनका चयन आपको करना है। और ये प्रश्न एक बार फिर से मजेदार क्वेश्चन है और बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, है ना। चलिए इसमें देखते हैं कितने लोग इसको सही करेंगे। सबसे पहले इन मान्यताओं को पढ़ लेते हैं। पहली मान्यता क्या है, भारोपीय परिवार का मूल केंद्र ब्रांदेस्टाइन शहर है।
इसकी दस शाखाओं को सतम और केतुम वर्ग के अंतर्गत बांटा गया है। भारोप्य परिवार भारत का दूसरा सबसे बड़ा भाषा परिवार है। केतुम वर्ग के अंतर्गत अर्मीनी, अल्बानी, बाल्टोस्लाविक व आर्य परिवार की भाषाएँ शामिल हैं। तो ये यहाँ पर कुछ एक मान्यताएँ हैं। इन मान्यताओं में से आपको बताना है कि कौन सी सही है और कौन सी जो है वो गलत है। ये यहाँ पर आपके सामने कूट है, इसमें आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सी मान्यताएँ जो है वो प्रश्न में देख लीजिए एक बार फिर से कि क्या पूछा है, गलत पूछा गया है देखना। तो जो आपकी गलत हैं उनको आपको देखना है, ठीक है। चलिए देखते हैं कितने लोग जो हैं इसको ठीक करते हैं और कितने लोग इसको गलत करेंगे। तो आपके पास है टाइम थर्टी सेकंड्स का, ठीक है। <clears throat> चलिए देखते हैं कितने लोगों को पता है और कौन से लोग जो है इसको गलत करेंगे। वैसे तो ये बहुत सिंपल सा प्रश्न है, लेकिन जब हम इतना बड़ा प्रश्न देखते हैं तो हम एक मनोवैज्ञानिक तौर पर हम क्या हो जाते हैं, हम सोचते हैं कि ये प्रश्न हमसे नहीं हो पाएगा, है ना। या फिर जब कई बार हमने कम पढ़ा होता है तब भी हमें ये सोच आ जाती है कि शायद नहीं हो पाएगा, लेकिन ये बहुत आसान होते हैं, बस बशर्ते आपको इसको थोड़ा सा टाइम देना है और उसके बाद आपने रिएक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर गलत पूछा है देखना, तो आपको ये याद रखने हैं कि इसमें से गलत कौन सा है। तो सीता एंड यामिनी, बहुत बढ़िया। एंड बाकी लोग भी इसको ठीक कीजिए जो लोग गलत कर रहे हैं देखना। कुछ लोग ए की तरफ गए हैं, कुछ लोग जो है सी की तरफ गए हैं। तो ए में क्या था, ए में है यहाँ पर देखिए एक और तीन। एक क्या कहता है कि भारोपीय परिवार का जो मूल केंद्र है ब्रांदेस्टाइन, जो आपका यूरोप में है, ये बिल्कुल सही था, ये तो गलत नहीं होना था, ठीक है, ये सही था। तीसरा क्या है, भारोपीय परिवार भारत का दूसरा सबसे बड़ा भाषा परिवार है। दूसरा नहीं है देखना, ये पहला है, है ना। ये मैंने आपको बताया भी था कि कितना है मोटे तौर पर, ठीक है, सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री या सेवेंटी फाइव के आसपास जो प्रतिशत लोग हैं देखना, ठीक है, वो अब लोग नहीं, सॉरी, जो परिवार भाषाएँ हैं वो आपके इस परिवार से रहेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है कि जो आपका विकल्प नंबर सी था ये गलत नहीं होना चाहिए, ये सॉरी गलत होना चाहिए, ठीक है, ये पहला है। और दूसरा क्या कह रहा है, एक और तीन, हाँ ये हो गया। फिर है दूसरा और चौथा, देखिए दूसरा क्या था, इसकी दस शाखाओं को सतम और केतुम, ये भी बिल्कुल सही था। तो आपका आंसर तो यही हो गया क्योंकि हर एक ऑप्शन में दो दो हैं, तो इसका मतलब है कि एक और दो जो है आपकी सही है और दो के बाद जो तीसरा और चौथा है वो आपके गलत हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका आ जाएगा, है ना, ये तो ऑलरेडी गलत आ गया। फिर केतुम वर्ग के अंतर्गत नहीं है, देखना ये जो नाम है ये शाखाएँ किसकी हैं, ये है सतम वर्ग की भाषाएँ, सतम वर्ग की है ना ये, अर्मीनी, अल्बानी, बाल्टोस्लाविक, ठीक है, आर्य परिवार, ये जो आते हैं ये किसके अंतर्गत आते हैं? ये सतम वर्ग के अंतर्गत आते हैं, जबकि केतुम वर्ग के अंतर्गत हिटाइट, तोखरी, ग्रीक वगैरह जो आती हैं देखना, वो आपकी किसके अंतर्गत आएंगी? सतम वर्ग के, सॉरी केतुम वर्ग के अंतर्गत आ जाती हैं। बस छोटी सी इसमें क्या थी, यही खामी थी। तो इस आधार पर यहाँ पर विकल्प नंबर डी जो है वो क्या हो जाना चाहिए था, बिल्कुल सही हो जाना चाहिए। अभी और मेहनत करिए, अभी आपको अभी और डिटेल तरीके से इसको देखना है। ये तो बिल्कुल कॉमन सी चीजें हैं देखना, बाकी आगे आपको अभी और भी चीजें जो है वो करने को बाकी हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ क्वेश्चन देखने से पहले देखिए यहाँ पर पूरा जो ये भाषा परिवार है इसको रखा गया है, है ना, कि कहाँ पर कितनी है। इधर आप देख सकते हैं ये जो लाल कलर का है देखिए आस्ट्रो एशियाटिक्स जो एशियाई परिवार की भाषा है, एंड जो आपका तिब्बत जर्मनी का भाग है देखिए यहाँ पर ये नीचे वाला लाल वाला, ठीक है, और ये पीले वाला जो ऊपर वाला है, ठीक है, ये आपका कौन सा रहेगा, आस्ट्रो एशियाटिक एशियाई परिवार, एशियाई परिवार, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमारा सबसे ज्यादा जो है वो कौन सा है, यहाँ से आपको दिख रहा है कि भारोपीय परिवार है जिसको हम इंडो यूरोपियन कहते हैं। इसमें 75.299 ये दिया है देखना, लेकिन हमने मैंने आपको कुछ अलग सा बताया था तो वो मोटे तौर पर है ये, इसको आप देख लीजिए, है ना, यहाँ पर रखा हुआ है, इसको आपने खाली टाइम में देख लेना कि क्या क्या चीजें हैं इसमें, स्टडी मटेरियल में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम आगे। इसके बाद यहाँ पर प्रश्न आपके लिए पूछा गया है, देखिए एक और प्रश्न है, इसमें क्या कहते हैं, इसमें कहा गया है कि भारतवर्ष में संस्कृत के अलावा कितनी भाषाओं को क्लासिक यानी कि शास्त्रीय भाषाओं का दर्जा प्रदान किया गया है। चलिए ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और देखते हैं कितने लोगों को शास्त्रीय भाषाओं के बारे में जो है वो जानकारी रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सामने है ऑप्शन और इसमें आपको देना है अपना जवाब। चलिए सभी तो सारे ही करेंगे इसको, गलत कौन करेगा वो देखना दिलचस्प रहेगा, ठीक है। कितने लोग इसको सही करेंगे अभी पता लग जाएगा। शाबाश शाबाश शाबाश। कुछ लोग इसको आंसर नहीं कर रहे हैं, देखना कुछ लोगों का आंसर नहीं आ रहा है। धीरज राणा, बहुत बढ़िया, क्या बात है, टाइम ले लिया पर ठीक कर लिया। बहुत सारे लोग इसको कुछ अलग कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर प्रश्न को आपने समझना था, प्रश्न को क्या पूछा था, भारतवर्ष में संस्कृत के अलावा, संस्कृत के समेत नहीं पूछा था देखना, ये थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता था। देखिए संस्कृत के अलावा पूछा है तो संस्कृत के अलावा संस्कृत एक ऑलरेडी है तो पांच अन्य है देखना, ठीक है। अगर संस्कृत समेत होता तो फिर छह हो जानी थी, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रख लेना है कि शास्त्रीय जो भाषाएं हैं ये कितनी हैं, ये टोटल छह हैं, लेकिन अगर संस्कृत के अलावा की हम बात करेंगे तो ये पांच हो जाएगा। ये छोटी-छोटी गलतियां देखना, और ऐसे क्वेश्चन में हम कई बार देखते हैं, हम ये सोचते हैं कि ये प्रश्न तो हमारा बिल्कुल ठीक था, इसको गलत कैसे किया, और ना ही हम इसको काउंट करते हैं। जब लास्ट में सही आंसर दिखता है तो उस वक्त हम क्या करते हैं, उस वक्त जो है हम बिल्कुल मतलब इस ओर ध्यान ही नहीं देते कि ये हमने गलत किया था, क्योंकि हमने तो हमें पता है कि श्योर है कि भारतवर्ष में छह ही शास्त्रीय भाषाएं हैं, लेकिन प्रश्न को एकदम से समझना पड़ेगा। यहाँ पर पूछा था संस्कृत के अलावा तो वो पांच हो जाती हैं। और दूसरी तरफ अगर हम देखें, हाँ जी, क्या कह रहे हैं धीरज, कौन कौन सी है?
कौन कौन सी है वैसे? कौन कौन सी? नाम सर नाम।
ओके, ये मैंने लाइव क्लास में भी आपको बता दिया था। देखिए जब हमारी क्लास हुई थी, और यहाँ पर भी देखिए पहली चीज तो आपको याद रख लेना छह है टोटल, ठीक है। इसमें आपको जो द्रविड़ परिवार की है पहले तो वो याद रख लेनी है, ठीक है। कौन कौन सी है देखिए, एक हमारी संस्कृत आ जाती है जो सबसे पहले है, यहाँ पर लिखी हुई है देखना। उसके बाद जो आपके तमिल, ठीक है, तेलुगु, ये कितनी हो गई, तमिल, तेलुगु, मलयालम, ठीक है, और कन्नड़, ये हो जाएगी चार एक पांच। एक इसमें रहती है आई थिंक आपकी असमिया, असमिया था या कोई और था, नहीं असमिया या उड़िया, एक एक लैंग्वेज और थी इसमें जो छठी छठे नंबर पर आएगी, उड़िया है, ओके
उड़िया सर। हाँ।
उड़िया, ठीक है, यही है। ये वैसे मैंने आपको बता भी दिया था, देखना वहां पर आप एक बार फिर से पीछे वाली क्लास को देख लीजिएगा। चार तो यही रहेंगी, एक यहां से आ जाएगी आपकी, ठीक है। और इस तरीके से आपको ये छह की छह जो भाषाएं हैं वो ध्यान में हो जाएंगी, ठीक है। तो इसको आप देखिए, है ना, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, लेकिन इसको यहाँ पर आपको थोड़ा सा यहाँ पर समझना था कि इसमें क्या रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न आपके पास, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? और ऐसे प्रश्न आपको पूछे जाते हैं देखना, चाहे वो तत्सम है चाहे वो आपका तद्भव है। अब आपको बताना है यहाँ पर कि कौन सा शब्द इसमें तत्सम शब्द है। शाबाश, ये रहा आपके सामने पोल और आपको करना है इसका आंसर पोल में ही। गुड मॉर्निंग अंकुश। तो चलिए देखते हैं कितने लोगों का आंसर इसमें सही होता है। वैसे तो बहुत आसान सा है, मुझे तो इसका आंसर दिख भी रहा है इसमें, दिख तो आप भी आपको भी रहा है, बस आपको पहचानना है उसको।
यामिनी एंड अंकुश, दो लोगों ने सही आंसर किया है, बाकी कुछ लोग जो है इधर उधर चले गए। सरिता एंड
सर गलती से टैप हो गया था।
गलती से हो गया, चलिए गलती नहीं करनी है। देखिए इसके लिए मैं आपको एक सिंपल सी ट्रिक बताता हूं, हालांकि वो 90% काम करेगी, 10% जो है वो काम नहीं करेगी। अब देखिए जो भी ये इस प्रकार के शब्द है ना जिसके ऊपर ये चंद्र बिंदु लगा है, तो ज्यादातर टाइम क्या रहेगा आपको, मतलब 90 बार ऐसा जरूर होगा कि वो तद्भव ही आपके रहेंगे, ठीक है। तद्भव जैसे चांद है देखिए, तो इसके ऊपर चंद्र बिंदु लगा है, लेकिन अगर हम चंद्र लिखेंगे इस तरीके से तो वो क्या हो जाएंगे, वो आपका चंद्रमा लिखेंगे तो वो आपका तत्सम हो जाएगा। तो यहाँ पर ये दो तो चले गए आपके बाहर, फिर ऊख जो है इसकी जगह क्या होता है, ऊक्ष होता है। देखना जैसे हम क्षेत्र की बात करते हैं ना, ये जो क्ष वर्ण है ये ज्यादातर किसमें आता है, ये ज्यादातर जो है संस्कृत में आता है, इसलिए ये तत्सम हो जाता है। अगर हम ऊख की बात करते हैं, ठीक है, तो ये क्या हो गया आपका, इसमें ख आया, देखिए क्षेत्र से आपका खेत बनता है ना, तो ख जो है वो ज्यादातर क्या है, तद्भव है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, कई बार आपको खेत अगर पूछ लिया जाए तो तद्भव हो जाएगा, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। अगर हम कभी व्याकरण वाला जो पोर्शन देखेंगे जो हमसे छूट गया है, उसमें देखेंगे तत्सम तद्भव शब्दों को, तो ये बहुत आसानी से आप समझ जाएंगे। और ज्यादातर टाइम आपको यहीं से ऐसे इनके वर्णों से ही, जैसे कर्ण अगर आपका है, देखिए ये वाला जो ण लगता है ना, ये वाला कर्ण, ठीक है, इसकी जगह क्या आता है, तद्भव में कान आ जाता है, ठीक है। तो ये जो है ये हमारा हिंदी में आता है, क्योंकि हमने पीछे जो विशेषताएं पढ़ी थी उसमें हमने ये चीजें देखी है। देखना ये वाला जो प्रारंभ में था, ये वाला न जो है वो अब लगता है, ठीक है। तो इसको आप यहाँ पर ध्यान इस तरीके से भी रख सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, विकल्प नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अब ज्यादातर टाइम देखेंगे आप किसी भी शब्द में, देख लेना आप बुक में देखेंगे, चाहे पांडे पांडे वाली बुक में देख लीजिए, चाहे दृष्टि वाली बुक में देख लीजिए, चाहे कोई और बुक देख लीजिए, आपका ग्रामर अगर रहेगा, ठीक है, उसमें आप क्या देखेंगे, उसमें आपने जितने भी शब्द देखे होंगे अधिकतर जो आपके तद्भव शब्द रहेंगे वो क्या रहेंगे, चंद्र बिंदु युक्त रहेंगे, ठीक है। और चंद्र बिंदु से मुक्त जो है वो आपका हो जाएगा तत्सम। तत्सम शब्द मतलब आपके संस्कृत भाषा के ऐसे ऐसे शब्द जो हिंदी में एज इट इज ही प्रयोग में लाए गए हों, ठीक है, उनको आपने ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, कच्चायन व्याकरण किस भाषा का व्याकरणिक ग्रंथ है? पहली चीज तो आपको यहां पर इसी उसमें लग गया पता कि कच्चायन ने क्या किया था, एक व्याकरणिक ग्रंथ लिखा था, ठीक है। अब यहां पर प्रश्न ये है कि ये किस भाषा में लिखा था, और ये प्रश्न सबका सही होना चाहिए, देखना इसमें कोई भी गलती की गुंजाइश नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि ये प्रश्न आपको क्लास में भी बताया था एंड यहाँ आपको ये पता भी होना चाहिए। इसको आपने पीजीटी की क्लासेस में भी देखा था, जिन लोगों ने पीजीटी और एलटी कमीशन की क्लासेस लगाई हैं देखना, है ना, उनको वहां पर भी ये पता था। और ये आधारभूत स्रोत ग्रंथों में भी हमने पढ़ा था, जब हम इसको इन भाषाओं के आधारभूत स्रोत ग्रंथों की बात पढ़ रहे थे कि हमें कहाँ से जानकारी जो है वो भाषा की रहती है, उसमें भी हमने इस प्रश्न को देखा था। तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है ये वैसे। तो चलिए देखते हैं कितने लोग इसको ठीक करेंगे, ठीक है। और दूसरी चीज ये है कि कल शाम नौ बजे आपको रात को, ठीक है, एक और टेस्ट देना है, ऐसे लाइव ही टेस्ट रहेगा, वो भी देखना। आ, सीता नेगी, संगीता मीणा, अंकुश, हरीश, यामिनी, बहुत बढ़िया, सब लोगों ने आंसर किया है। हाँ, मैं इस क्वेश्चन को हम बाद में करेंगे, पहले मैं बता दूं, कल शाम नौ बजे, ठीक है, ऐसा ही आपका लाइव पोल के जरिए टेस्ट होगा, देखना, चंद्रदेव से मेरी बातें, इसको पढ़ के आना इस कहानी को। और दूसरा जो आपका टोकरी भर मिट्टी, ये दो कहानियां, ठीक है, इन दो कहानियों से छोटा सा सेशन करेंगे हम और छोटी छोटी चीजें उसमें डिस्कस कर लेंगे, चाहे उसमें कथन है चाहे उसमें कुछ और चीजें हैं, तो उसको आप लोग भी पढ़ के आइए। और इस तरीके से हमारी दो कहानियां जो है यहाँ से हम निकाल देंगे कल शाम को ही, ठीक है। बाकी आगे की जो कहानियां हैं वो हम कल वाली क्लास में आपको बता देंगे कि कौन सी दो कहानियां आपको और जो है नेक्स्ट वीक के लिए पढ़ के रखनी है। साथ साथ में उपन्यास अपने अपने हिसाब से सारे लोग जो है वो एक एक करके पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, पढ़ भी नहीं पा सकते मतलब आप जो है देखिए उनको, है ना, थोड़ा सा जो भी उनके बारे में चीजें हैं, तो ये कल शाम को करेंगे, ठीक है। अब आते हैं प्रश्न की तरफ। तो बात ज्यादातर लोगों ने ये क्वेश्चन वैसे ठीक किया है, लेकिन कुछ क्वेश्चन एक आंसर इसमें गलत भी हो गया है, ठीक है, धीरज कहीं दूसरी जगह चले गए। तो ये प्राकृत की नहीं है, देखना, प्राकृत के तो दो ही व्याकरण ग्रंथ थे। प्राकृत के कौन से थे? एक था प्राकृत प्रकाश, प्राकृत प्रकाश किसकी रचना है? ये रहेगी आपका वररुचि की, और दूसरा था आपका प्राकृत व्याकरण, ठीक है। ये जो दो क्या रहे इसके व्याकरणिक ग्रंथ रहे हैं, देखना, ठीक है, जो प्राकृत के थे वररुचि और हेमचंद्र। लेकिन यहां पर जो ये आपका कच्चायन व्याकरण था, ये पाली का व्याकरण है, देखिए ये महाकच्चायन ने लिखा था, इनका नाम ही अपने नाम से ही रखे इन्होंने। दूसरा क्या था? दूसरा जो व्याकरण ग्रंथ है देखिए वो कौन सा था इसमें, उसको आपने याद रख लेना। ये तो हो गया महाकच्चायन का। एक था मोगलान व्याकरण, ठीक है, इसको भी आप याद रख लीजिएगा, ये व्याकरण भी महत्वपूर्ण है और ये पाली का श्रेष्ठ व्याकरण माना जाता है, पाली का श्रेष्ठ व्याकरण इसे माना जाता है, इसको आप ध्यान में रखिए। ये किसका था? मोगलान का ही व्याकरण रहा है, देखना मोगलान, ठीक है। तीसरा आता है आपका सद्यनीति व्याकरण, ठीक है, सद्य नीति, ये इसके राइटर कौन थे? इसके राइटर थे अग्वंश, ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखिए। ये तीन व्याकरणिक ग्रंथ रहे हैं जो पाली भाषा से संबंधित रहेंगे। लौकिक संस्कृत में सबसे पहले जो आप देखेंगे यहाँ पर इसने लिखा अष्टाध्यायी लिखा था, वो पाणिनि का है, ठीक है, तो इसको भी आप याद रख सकते हैं, वो महत्वपूर्ण है देखना। इसके अलावा पाली के जो आधारभूत स्रोत ग्रंथों में अगर आप देखेंगे मिलिंद पन्हो जो नागसेन की रचना है उसको भी याद रखिएगा, ये भी आपकी महत्वपूर्ण कृति है, ठीक है, इसको भी याद रखना है आपको देखना, जिसमें मिनांडर और जो आपका आ, संवाद है, ठीक है, तो इसको याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अगला प्रश्न क्या है आपके पास, निम्नलिखित में से कौन सा भेद वर रुचि के प्राकृत प्रकाश में है? ठीक है, जो आपका वररुचि के प्राकृत प्रकाश में बताया गया है, देखना जो आपके आ, भेद हैं, किसके भेद हैं ये, प्राकृत के भेद, ठीक है। यहां से आपको बताना है कि इनमें से कौन सा भेद ऐसा है जो वररुचि ने अपने प्राकृत प्रकाश में रखा है। चलिए देखते हैं कितने लोग हैं जो इसको करेंगे। शाबाश, आसान सा प्रश्न है ये। देखिए वररुचि, वररुचि से संबंधित जो चीजें हैं वो हमने पहले भी पढ़ी हैं, और प्राकृत भाषा यानी कि भाषा के विकास क्रम की जब हम बात कर रहे थे तो उस वक्त हमने इसको देखा था। चलिए देखते हैं कितने लोग ठीक करेंगे। अभी तक आधे ही लोगों ने जवाब दिया है और आधे लोग नहीं कर रहे हैं। यामिनी, अंकुश, सीता नेगी, धीरज राणा एंड हरीश, बहुत अच्छे। बाकी लोगों ने भी इसमें ठीक करना था। एक आंसर जो है ए की तरफ गया है, एक बी की तरफ गए हैं। यहाँ पर पूछा गया था, इसको देखना है आपने, कौन सा भेद जो है वो वररुचि के प्राकृत प्रकाश में है, ठीक है, नहीं पूछा नहीं है। यहां पर पूछा है कि इसके भेद जो हैं वो हैं वो कौन से हैं, इस तरीके से ये प्रश्न रखा गया था, ठीक है। यहां पर आपको याद रख लेना है, देखिए कि जो आपका इसमें कौन सा था जो वररुचि में है। अच्छा एक क्वेश्चन, हाँ यहाँ तो थोड़ा सा आई थिंक मैंने गड़बड़ कर दिया, नहीं नहीं चूली का पैशाची, ये ठीक है ठीक है ठीक है, चूली का पैशाची तो हेमचंद्र में था, ठीक है, ये नहीं था। जो एक ही तरफ गए हैं वो तो निग्लेक्ट हो गया। इसने सिर्फ आपको क्या रखा था, सिर्फ पैशाची रखा था इसने, ठीक है, वो ध्यान रख लेना। चूली का पैशाची नहीं था, चूली का पैशाची जो भेद किया ये किया हेमचंद्र ने। आरशी जो था, आरशी भी जो है ये हेमचंद्र ने ही किया है, यानी कि जो अर्धमागधी रहा। और मागधी जो है, मागधी किया था आपके किसने, जो ये वररुचि रहा, तो ये वाला ठीक हो जाएगा। और अपभ्रंश का, अपभ्रंश जो भेद रखा है ये भी किसने रखा, ये आपका जो हेमचंद्र रहे हैं उन्होंने ही रखे। तो यहाँ पर मैक्सिमम जो भेद थे देखिए वो क्या थे, हेमचंद्र के रहे, है ना। हेमचंद्र प्राकृत का पाणिनि रहा है, इस बात को याद रखिएगा। लेकिन यहाँ पर जो आपका मागधी है, मागधी जो किसने रखा, ये रखा था वररुचि ने। इसके अलावा वररुचि ने अन्य कौन-कौन से भेद रखे हैं उनको भी आपको याद रखना है, जैसे महाराष्ट्री, महाराष्ट्री को कैसा भेद माना जाता है देखना, ये सबसे आदर्श भेद माना जाता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। आदर्श प्राकृत कह, कहते हैं इसको, ये सबसे मतलब मतलब मानक या शुद्ध भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है, महाराष्ट्री प्राकृत को, ठीक है। ये महाराष्ट्री हो गया। दूसरा यहां से आपको याद रख लेना है पैशाची, ठीक है, ये रखा, और तीसरा इसने मागधी रखा था, और एक इसने बताया था आपका शौरसैनी प्राकृत, ठीक है, शौरसेनी। तो ये कुल मिला के कितने हो गए, चार हो गए, ठीक है। देखिए एक आर्शी, एक पैशाची, सॉरी आर्शी नहीं, मागधी, पैशाची, महाराष्ट्री और शौरसेनी, ये चार इसने बताए और तीन हेमचंद्र ने बताए हैं। अब आपको मुझे बताना है कि जो प्राकृत के टोटल भेद थे वो कितने थे। शाबाश, प्राकृत के जो भेद थे वो कितने हैं? सीता कह रहे हैं कि पांच, ठीक है, इसको याद रखिए आप, बाकी लोग भी है ना, महत्वपूर्ण है ये। और इसी में ही अगर आपके क्या हो जाएंगे, अगर अपभ्रंश के भेद पूछेंगे तो वो कितने हो जाएंगे, अपभ्रंश के भेद कितने हैं? हाँ, अपभ्रंश के साथ हैं, उसमें कौन से दो जुड़ जाएंगे, और खस और ब्राचड़, ये इसमें और दो भेद जुड़ जाएंगे, ठीक है, इनको याद रखिएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्राकृत के किस भेद को ऋषि भाषा माना जाता है? इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न, ठीक है। ऋषि भाषा जो है वो किस भेद को माना जाता है? चलिए हमारे पास टाइम थोड़ा सा कम रह गया तो इसलिए इसको थोड़ा सा जल्दी जल्दी करते हैं और देखते हैं कितने लोगों को ये पता है। इनमें से ऐसा कौन सा भेद है जिसे ऋषि भाषा कहा जाता है? देखिए चार भेद तो यहीं से ही आपको प्राकृत के याद हो जाएंगे, ठीक है। महाराष्ट्री हो गया, शौरसैनी हो गया, पैशाची हो गया, अर्धमागधी हो गया, ठीक है, चार तो यहीं से ही आ जाएंगे आपके, है ना। फिर एक भेद और रहा, उसको आपने देखना है कि वो कौन सा भेद है, ठीक है। फिर उसमें खस और ब्राचड़ जोड़ देने हैं तो आपके अपभ्रंश हो जाएगा, ठीक है। तो यही आप याद रखिए, है ना। सीता नेगी, हरीश एंड अंकुश, बहुत अच्छे, बाकी लोग भी इसको सही कीजिए, बाकी लोग इसको ठीक नहीं कर रहे हैं, एक ही तरफ गए हैं बहुत सारे लोग। महाराष्ट्री तो ठीक है, ये क्या था, महाराष्ट्री प्राकृत तो, तो आपका आदर्श प्राकृत था, ठीक है, है ना। लेकिन यहां पर प्रश्न पूछा था ऋषि भाषा, तो ऋषि भाषा देखिए इस अर्धमागधी प्राकृत में क्या किया, जो महावीर स्वामी रहे हैं, ठीक है, महावीर स्वामी की उपदेशात्मक जो चीजें हैं वो हमें इसमें मिलती हैं, इस, इस भाषा में मिलते हैं अर्ध प्राकृत, अर्धमागधी प्राकृत में, ठीक है। तो यहाँ पर जो जैनी रहे हैं, देखना कई बार आपको ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है कि जो बौद्ध साहित्य से संबंध किसका, किस भाषा का रहा, तो वो पाली भाषा का था, लेकिन प्राकृत का संबंध जो था वो जैन से रहा है, देखना जैनियों से रहा, और जैनियों ने ही इस भाषा को क्या कहा, ऋषि भाषा नाम भी दिया है। ये चीज आपको याद रखनी है, देखिए महत्वपूर्ण है ये ऋषि भाषा, यानी कि इन्होंने आदि भाषा भी इसे ही कहा है, देखना ये चीज आप याद, याद रखिएगा, ठीक है। और आप देखेंगे कि जो आपका ये आपके अर्धमागधी रहा है, देखना इसे ही आर्षि भी कहा जाता है, ठीक है। एंड आदि भाषा कहने का मतलब इसका क्या है कि हमने पहले पढ़ा था, देखिए कि जो आपके नामी साधु रहे हैं उन्होंने, और जो आपका ये वाक्पति राज रहे हैं उन्होंने क्या कहा कि जो आपकी प्राकृत रही है वो क्या रही, प्राकृत ही जो है सब भाषाओं की जननी है, प्राचीनतम जनभाषा है। यहाँ पर ये बात भी आपको ध्यान रख लेना, इसीलिए इसे आदि भाषा कहा गया। और आदि भाषा में किस रूप को अगर मानेंगे तो फिर आप जो है अर्धमागधी प्राकृत को कहेंगे, ठीक है। इसको ध्यान रख लेना है, ये दो नाम महत्वपूर्ण है, नामी साधु और जो आपका वाक्पति राज रहे, ठीक है। इसने इसको क्या बोला कि जो आपका विश्व की समस्त भाषाएं हैं वो इस भाषा से निकली हैं। यहाँ पर ये ध्यान रख लेना है आपको कि जो पाली थी उसको हम प्राचीनतम, उसको हम क्या कहते हैं, प्रथम देश भाषा कहते हैं, और प्राकृत को हम क्या कहते हैं, प्राकृत को हम कहते हैं प्राचीनतम जनभाषा। ये दो चीजें हैं, इनको ध्यान रखना है आपको। पाली बौद्ध धर्म से और जो आपका प्राकृत है ये आपका जैन धर्म से रिलेटेड हो जाएंगी, महावीर स्वामी के उपदेशों की भाषा, ठीक है, अर्धमागधी प्राकृत, ठीक है। शौर महाराष्ट्री क्या हो जाएगी, आदर्श हो जाएगी। शौरसैनी जो है, जिससे हमारा शौरसैनी अपभ्रंश निकला और यहीं से हमारी फिर हिंदी का विकास माना जाता है। पैशाची प्राकृत को क्या कहा गया है, आचार्य दंडी ने इसे भूत भाषा भी कहा है, ठीक है। इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं, ये भी महत्वपूर्ण है देखना। दंडी ने कहा है भूत भाषा। निम्नलिखित में से क्षतिपूर्ण दीर्घीकरण का उदाहरण कौन सा है? और ये वाला जो विशेषता है देखना, ये हमने पढ़ी है। अब आपको यहाँ पर ये ध्यान रख लेना है कि इनमें से कौन सा जो है क्षतिपूर्ण दीर्घीकरण का उदाहरण इनमें से रहेगा। चलिए इसको आप एक बार कीजिए कि क्या होगा इसका सही आंसर, ठीक है। देखते हैं कितने लोगों को ये ध्यान में रहा है, है ना। अगर पता है तो इसका आंसर आप ठीक कर पाएंगे, अगर नहीं है पता तो फिर ये नहीं हो पाएगा। शाबाश शाबाश शाबाश।
सारे लोग इसका आंसर करने की कोशिश कीजिए। बहुत अच्छे सबने आंसर किया है और अब देखते हैं कितने लोगों ने इसको सही किया है। बहुत बढ़िया, यामिनी, संगीता, मीणा, अंकुश, धीरज, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। लेकिन एक दो आंसर इसमें गलत हो गए हैं। देखिए हरीश एंड जो सीता है, इसको आप एक बार फिर से समझिए। यहाँ पर देखिए, पहली चीज तो आपको याद रख लेना है कि ये जो आपकी विशेषताएं हैं, ये किस भाषा की विशेषताएं थी, जो ये भी जो भी यहाँ पर लिखी गई हैं, ठीक है। पहली चीज है, ये है प्राकृत की विशेषताएं, ठीक है। प्राकृत जो भाषा रही आपकी, देखना उसकी विशेषताएं रही। प्रारंभ में आपको क्या याद रख लेना है, कौन सी विशेषता, सॉरी विशेषताएं नहीं, विशेषता, क्षतिपूर्ण दीर्घीकरण जो विशेषता है, ये किसमें आपको याद रख लेना है, ये आपके प्राकृत की विशेषता हो जाएगी। लेकिन इकट्ठा, इकट्ठा से आगे यहां पर कट्ठा बना है, तो यहां पर क्षतिपूर्ण दीर्घीकरण नहीं है। देखिए यहां पर क्या है, यहां पर है कि जो प्रारंभिक स्वर है उसका विलोप हुआ है, है ना, वो यहां पर लुप्त हो गया है, ठीक है। प्रारंभिक स्वर यहां पर क्या है, प्रारंभिक स्वर का उच्चारण नहीं हुआ है, कट्ठा बोला है। तो ये किसकी विशेषता है, है किसी को पता, ध्यान रहा किसी को, ये किस भाषा की विशेषता है जहां पर प्रारंभिक स्वर जो है वो इसको हम उच्चारित जिसमें नहीं करते। शाबाश, है किसी को याद? भूल गए? अंकुश, धीरज, हरीश, संगीता मीणा, कोई तो बता दीजिए। शाबाश, आपकी आवाज नहीं आ रही है संगीता मैम। चलिए, इसका जो सही आंसर हो जाएगा, देखिए ये क्या होगा, मतलब जो आपका कट्ठा है ये खड़ी बोली में रहेगा, ठीक है, खड़ी बोली की विशेषता हो जाएगी।
हेलो।
हाँ जी, हाँ जी, जी जी जी, अब आ रही है।
हेलो सर, इकट्ठा ये खड़ी बोली का उदाहरण है सर, और ये जो आपने कल ही बताया था आंसर सी वाला जो है ये,
हम्म हम्म, चलिए ठीक है,
और जो बी ऑप्शन है वो संस्कृत के बाद में दोबारा से संस्कृत शब्द यूज होने वाला।
हाँ यस, इसको हम कहते हैं संस्कृत के बाद दोबारा संस्कृत। अब देखिए पहले थी संस्कृत तो वहां पर था अति, ठीक है, संस्कृत का शब्द का मतलब है तत्सम, ठीक है। उसके बाद पाली में क्या हो गया, उसका आई हो गया, ठीक है, पाली में आई हो गया, लेकिन प्राकृत में पुनः क्या हो गया, प्राकृत में पुनः अति हो गया। इसी को कहते हैं पुनर्तत्समीकरण, ठीक है, पुनर्तत्समीकरण, ठीक है। पुनः यहां पर क्या हो गया आपका, तत्सम रूप आ गया, इसमें देखना अति ही बन गया, ठीक है। फिर मिचू और मिच, यहां पर यह था आपका क्षतिपूर्ण दीर्घीकरण। क्षति होना मतलब इस च का जो बीच वाला आधा है इसको हमने निकाल दिया और इस छोटी ई की मात्रा को हमने बड़ा कर दिया, इस च की क्षति हो गई और ये दीर्घीकरण हो गया। इट मींस कि ये क्या हो गया आपका, मीच हो गया, ठीक है। ये चीज आपको यहां पर याद रखनी है। ओके, ये था आपका क्षतिपूर्ण दीर्घीकरण। कई बार आपको पूछ लेते हैं, देखना इस तरीके का ये क्या है, ये आपके जो दो व्यंजन जहां पर हम इकट्ठे करते हैं उसको हम क्या कहेंगे, द्वित्व भी कहेंगे, ठीक है, इसको भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट करते हैं आगे, आगे वाला प्रश्न देखते हैं। जब से प्राकृत बोलचाल की भाषा न रह गई तभी से अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझना चाहिए। चलिए ये प्रश्न बहुत आसान सा है और सब लोगों को इसको सही करना है एंड देखते हैं कितने लोग इसको गलत करेंगे। सही तो मेरे हिसाब से सबने करना है इसको, ठीक है। ये तो हम सबका प्यारा दुलारा फेवरेट क्वेश्चन, ठीक है। जब से प्राकृत बोलचाल की भाषा न रह गई तभी से अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझना चाहिए, ठीक है। बहुत ही आसान प्रश्न है, लेकिन यहाँ पर ध्यान आपको जरूर देना ही है इस प्रश्न की तरफ भी, क्योंकि ऐसे प्रश्न भी आपको पूछे जाते हैं देखना जो आपके क्या हैं, जिसमें आपको कोटेशन दी रहेगी और पूछी जाएगी कि ये किसके लिए कही है या फिर किसकी है, ठीक है। इसलिए इसको देखिए, यहाँ पर एक आंसर नहीं आया है, बाकी लोगों ने आंसर करने की कोशिश की है, लेकिन एक क्वेश्चन, एक आंसर जो है वो गलत भी हो गया है। ये गलत कौन कर रहा है, ये सबसे बुरी बात है, ये तो बहुत गलत बात हो गई है ना। ये तो देखिए शुक्लवाणी आप लोग नहीं पढ़ रहे हैं, उसको ना ही सुन रहे हैं, पता नहीं कितने लोग उसको सुन रहे हैं कितने नहीं सुन रहे हैं। अगर सुन रहे हैं तो अच्छी बात है, उसी में ही है सारी चीजें। और शुक्ल से आप देखेंगे लगभग, आप देखेंगे लगभग कोटेशन से रिलेटेड या फिर किसी रचनाकार से रिलेटेड अगर पूछा हो तो आप देखेंगे मैक्सिमम क्वेश्चन आपको शुक्ल के इतिहास से ही मिल जाते हैं, ठीक है। तो उसको देखना पड़ेगा आप लोगों को। तो रामचंद्र शुक्ल ने ही तो ये कहा है कि जब से प्राकृत बोलचाल की भाषा न रह गई तभी से अपभ्रंश साहित्य का क्या हुआ, आविर्भाव हुआ। और अपभ्रंश भाषा जो शब्द का प्रयोग सबसे पहले इसने कहां पर बोला, बल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेखों में मिला है, जहां पर उसने अपने पिता गुहसेन को संस्कृत, पाली, प्राकृत तीनों भाषाओं का क्या कहा है, प्रथम कवि माना है, ठीक है। तो ये इसकी बड़ी महत्वपूर्ण दो पंक्तियां हैं, इनको याद रखिए। हालांकि इसके अलावा और भी हैं अपभ्रंश के लिए जो हम आदिकाल वाले पोर्शन में देखेंगे, ठीक है। और एक और भी आती है देखना, जहां पर ये कहते हैं कि जब से जो आपका नहीं, ये वाला नहीं, कि जिस तरीके से पहले गाथा या गाहा कहने से प्राकृत का बोध होता था, वो वाली पंक्ति भी इसकी महत्वपूर्ण है देखना। शुक्ल वाली, शुक्लवाणी, इसको देखिए, इसके चार पार्ट आ गए हैं, उन चारों को देखिए, वहां से आपको हेल्प हो जाएगी इसके। नामवर सिंह, नामवर सिंह ने भी अपभ्रंश के बारे में वैसे चीजें कही हैं, लेकिन इसकी आपको एक बुक याद रख लेनी है देखना, जहां पर ये कहते हैं क्योंकि अपभ्रंश साहित्य के लिए आधुनिक काल में इन्होंने लिखा था अपनी पुस्तक में, जो इनकी आलोचनात्मक पुस्तक रही है, 1952 में इन्होंने लिखा था कि हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योगदान, ये आपको याद रख लेना है। अच्छा, 1952 होना था, यहाँ पर 50 कर दिया मैंने, ठीक है। तो ये बात आपको याद रख लेनी है। भरत मुनि से आपको क्या याद रखना है, भरत मुनि ने अपभ्रंश के लिए जो है अपभ्रंश नाम न देकर देशी भाषा नाम दिया था, ये भी आपको याद रख लेना है। साथ ही साथ आपको दूसरी चीज याद क्या रख लेनी है कि भरत मुनि ने अपने जो नाट्यशास्त्र रहा है इसमें इसने जो अपभ्रंश के लिए क्या कहा था, विभ्रष्ट भी कहा था, जबकि अपशब्द जो कहा वो किसमें मिलता है, महाभाष्य में मिलता है, लेकिन कामता प्रसाद गुरु यहां पर नहीं होना था, ठीक है।
तो ये आपको याद रख लेना, कोई बात नहीं संगीता, कोई बात नहीं, ठीक है। तो इसको आप याद रख लीजिए, अभी आपको काम आ रहा है तो जा सकते हैं हम।
Thank you sir.
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? यहाँ पर आपको जो कुछ एक ग्रंथ रखे गए हैं, क्रमानुसार वाले प्रश्न भी हैं। अब यहाँ तक आपने देखा होगा हमने अभी थर्टीन क्वेश्चन किए, लेकिन इन प्रश्नों से हमने कितने क्वेश्चन और भी साथ-साथ में तैयार कर लिए हैं। तो यही चीज मैं चाहता हूं कि आप जो है जब भी एग्जाम में जाएं, जब भी आप पेपर कोई देखें, तो आप इस तरीके से अपना पूरा प्रैक्टिस के साथ जाएं और हर एक क्वेश्चन को आप पूरा उसका डायसेक्शन करें, तभी आपके लिए जो वो ज्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर आपको बताना है कि इनमें से कौन सा क्रम जो है वो बिल्कुल सही है। चलिए देखते हैं कितने लोगों को ये ग्रंथों के बारे में जानकारी है और इनका समय किस किस को पता है। ठीक है, आसान सा क्वेश्चन है ये, वैसे ज्यादा मुश्किल नहीं है। और आज मुझे लगता है संख्या इसलिए भी घट, घट गई है क्योंकि कईयों को लग रहा है कि हमने पढ़ा नहीं है तो हम जो है नहीं आएंगे क्लास में, है ना। तो कोई बात नहीं, अगर गलत हो रहा है तो उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है आपको, है ना। अभी <clears throat> यहाँ पर गलत हो रहा है तो आगे के लिए ठीक करना है, है ना। जून वाला पेपर तक आप जो है सिलेबस तक पहुंच जाइए, तब आप अच्छा रहेगा ज्यादा, नहीं तो अभी वाले के लिए तो अभी तैयारियां ज्यादा चाहिए, है ना। अंकुश, हरीश एंड सीता नेगी, बहुत बढ़िया। बाकी लोगों ने इसको आंसर किया है कुछ अलग। यहां पर देखिए, सबसे पहले तो आपका उपनिषद ही आएंगे, छांदोग्य उपनिषद आएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद संस्कृत की, ये वैदिक संस्कृत में आ जाएगा, ये लौकिक संस्कृत में आ जाएगा, अष्टाध्यायी। विशुद्धि मग जो है ये किस में आ जाएगा, ये आपका पाली में आ जाएगा। गौड़वध आपका जो प्राकृत में आ जाएगा। तो सही क्रम यही था इसका, है ना। तो ये आपको याद रख लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनको याद रखिए, जो भी आपके ग्रंथ रहे हैं। ये तो बिल्कुल बहुत लंबा लंबा टाइम था इनका, दूर दूर तक, दूर दूर का। हालांकि आपको कई बार क्या पूछे जाते हैं, बिल्कुल पास पास के है ना, एक दो वर्षों का जिसमें अंतर होता है उनको पूछ लेते हैं, लेकिन प्रारंभिक समय में आपको ऐसे पूछ लेते हैं। या यहाँ पर पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, इनको कई बार पूछा गया है क्रमानुसार के लिए। तो ये तो मुझे लगता है कि अब कॉमन सा प्रश्न हो गया है, इसको आपको ज्यादा नहीं पूछेंगे, है ना। तो अब आपको ऐसी चीजें थोड़ी सी हटके देखनी है, तभी आपको चीजें याद रह सकती हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से किसने आर्य भाषाओं का वर्गीकरण हिंदी वर्ग और अहिंदी वर्ग, यानी कि दो भाग में ही इन्होंने इसको विभक्त किया था। ये आपको बताना है कि हिंदी और अहिंदी वर्ग जो है ये वर्गीकरण किसने किया था। चलिए देखते हैं किसको ये आंसर जो है वो पता है। इसका आंसर बहुत सिंपल सा है और ये हमने सारी चीजें डिस्कस की हुई हैं, जितने भी नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं देखना इन्होंने किस किस तरीके से वर्गीकरण किया है, ये सब चीज हमने जानी है। तो यहां पर आपको बताना है कि ये जो आपका हिंदी और अहिंदी वर्गीकरण है ये किसने किया था। शाबाश, जो आपका हिंदी का वर्गीकरण है ये किसने किया था।
सीता नेगी, अंकुश, यामिनी, धीरज राणा, बहुत बढ़िया। तो इसका जो सही आंसर था देखिए, ये विकल्प नंबर ए था। हरीश जो है वो डी की तरफ गए हैं। हरीश आप पहले के लेक्चर सारे देख लीजिए, ऐसे नहीं चलेगा काम, है ना, ऐसे नहीं चलेगा, पहले की क्लासेस को देख लीजिए तभी ठीक रहेगा। निम्नलिखित में से आर्य भाषाओं का वर्गीकरण हिंदी और अहिंदी वर्ग के अंतर्गत किसने किया था? ये किया था हरदेव बाहरी ने। ये नाम इंपॉर्टेंट है देखना, हरदेव बाहरी, इसने दो ही वर्ग किए थे। हिंदी वर्ग के अंतर्गत जो हिंदी भाषी जो आपके चीजें रही हैं, या जैसे जो आपके पहाड़ी हिंदी हो गया आपका, नहीं पहाड़ी नहीं आएगा इसमें, इसमें कौन सा आएगा, मध्य पहाड़ी आएगा, ठीक है, राजस्थानी, पश्चिमी वगैरह वगैरह, ठीक है। और जो आपका अहिंदी वर्ग के हैं, इसमें आपका जैसे उत्तरी में नेपाली है, पश्चिमी में आपका पंजाबी, सिंधी, गुजराती रहेगा और मराठी रहेगी आपकी दक्षिण वाली, ठीक है, पूर्वी की जो आपकी असमिया, उड़िया, बांग्ला, ठीक है, उनको आपने देखना है कि ये जो दो भेद किए। अगर हम बात करें सीताराम चतुर्वेदी से, देखिए इसने क्या किया था, सीताराम चतुर्वेदी ने जो सम, जो आपके परसर्ग रहे हैं देखना, उनके आधार पर किया था, परसर्गों के आधार पर, यानी कि आपकी जो विभक्तियों के आधार पर, जो कारक चिन्ह है उनके आधार पर किया था इसने, ठीक है। तो इसने भी आपके चार पांच इसने भेद किए हैं देखना, वो आप एक बार देख लीजिएगा। जबकि धीरेन्द्र वर्मा, इसने उदीच्य प्रतीच्य वगैरह जो किए हैं, जो सुनीति कुमार चटर्जी ने दिए थे देखना, उनको इसमें सुधार किया इसने आगे। और ग्रियर्सन ने बाहरी, भीतरी और मध्य उपशाखा नाम से इसका जो है वो भेद किया है, उसको भी आप साथ साथ में देख सकते हैं। ये सारे नाम हैं। धीरेन्द्र वर्मा से पूछा गया था प्रश्न कि उदीच्य प्रतीच्य वगैरह जो रहे हैं, दक्षिणात्य वगैरह जो भेद किए थे, ये किसने किए थे, तो ये धीरेन्द्र वर्मा ने किए थे, उनको एक बार आप जरूर देखिए। आधुनिक आर्य भाषाओं का जो वर्गीकरण है, सबसे पहले किसने किया था, हार्नले ने किया था, जिसने इसको जो पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण गौड़ियायन, ठीक है, गौड़ा गौड़ियायन ऐसे किया था उसने ना, गौड़ियन, ठीक है, उनको आप देखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है आपके साथ, यहां पर है निम्नलिखित भाषाओं व उनकी लिपियों का सही मिलान कीजिए। तो एक तरफ जो आपकी आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं, जो जितनी भी भाषाएं रही देखना, उनको रखा गया है, लेकिन दूसरी तरफ जो है उनकी क्या है, उनकी लिपियां हैं। अब आपको इसमें सही बताना है कि कौन सा है। देखिए यहां पर कैसे रहेगा ये, जैसे ए के साथ, चलिए इसके लिए पोल नहीं दूंगा मैं, ऐसे ही देखते हैं इसको। इसमें क्या होना चाहिए ऐसे ही बता दीजिए। सीता, सीता नेगी,
सर कश्मीरी का हो गया शारदा, गुजराती का हो गया कैंथी, अ, मराठी का हो गया देवनागरी।
कश्मीरी का शारदा, हाँ जी,
और उड़िया का हो गया ब्राह्मी।
हाँ, ब्राह्मी, ब्राह्मी का भी कौन सा उत्तरी जो भाग है, ठीक है, उत्तरी रूप। अब देखिए एक के साथ दो है, ठीक है, एक के साथ क्या हो गया, दो हो गया, ठीक है, यहां पर हो जाएगा एक, यहां पर हो जाएगा आपका दो, ऐसे करते तीन चार, ठीक है। दूसरा बी के साथ क्या आपके पास गुजराती के बाद आएगा कैथी, यहां पर है देखिए अगला कैथी, ठीक है। उड़िया के साथ चार आ जाएगा तो ये हो जाएगा, और मराठी के साथ तीन हो जाएगा ये, ठीक है। जो लोग फर्स्ट टाइम दे रहे हैं एग्जाम उनको इस तरीके से करना है, इसको देखना ऐसे ही आपको रहेगा, ठीक है। तो वहां तो आपको ये भी लिखा हुआ रहेगा ऐसा करके ऊपर, तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है, है ना। तो ये जो लिपियां हैं यहाँ से भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है, इसलिए ध्यान रखिए, महत्वपूर्ण है देखना ये। गुजराती जो है देखना और मराठी ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, इनसे प्रश्न आपको जरूर बन सकता है, ठीक है। कश्मीरी से भी पूछा जाता है और कश्मीरी से आपको याद रख लेना है कि ये आपका जो दर्द परिवार रहा है देखना उसमें इसको हम रखते हैं, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है, यहां पर पूछा गया है देखिए किस बोली का अन्य नाम मेवाती है। मेवाती, ये तो बहुत आसान सा प्रश्न है, इसको हमने बहुत बार किया है क्लास में भी देखना। अब आपको देखना है कि इसमें क्या आंसर जो है वो सही हो जाएगा। राजस्थानी जो भी रखी गई है यहाँ पर देखना, राजस्थानी के जो क्या बताया गया है इसमें चार जो भेद हैं, ठीक है, ये आपको बताने हैं कि ऐसी कौन सी बोली है जिसका नाम मेवाती भी है, ठीक है। वैसे तो राजस्थानी को हम ऐसे ही रखते हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण राजस्थानी, ठीक है। लेकिन यहां पर पूछा गया है कि इसका नाम क्या है, मेवाती भी है। महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज, आई होप आप सब लोग इसको मजा भी कर रहे होंगे, लेकिन यहां पर किसी ने इसको सही नहीं किया है। <laughs> क्या बात है, इतना मुश्किल था ये है? हम्म, इतना मुश्किल नहीं था अंकुश। बी था इसका आंसर। मैंने क्या किया था, मैंने भी तो बी दिया था, कुछ और दिया था मैंने ऑप्शन इसमें क्या?
बी किया था हमने भी।
मैंने बी नहीं दिया, मैंने ए दिया।
ए दिया था सर आपने।
<laughs> चलिए कोई बात नहीं, मैंने गलती से ए दे दिया, मुझे लगा मैंने बी दिया है, ठीक है।
Yes sir.
चलिए बहुत अच्छा है, आपका क्वेश्चन मैंने एक गलत कर दिया, कोई बात नहीं। तो इसमें आप क्लेम कीजिए एक हजार रुपये फीस <laughs> जो है लगती है देखना, जब आप यूजीसी नेट का कोई एक क्वेश्चन पे करते हैं क्लेम, तो ऐसी गुंजाइश आप ना रखें, ठीक है। तो उत्तरी राजस्थानी, इसको हम क्या कहते हैं, मेवाती। बहुत बढ़िया, आप लोग सही थे, मैं गलत था। पूर्वी राजस्थानी, इसको हम क्या कहते हैं, जयपुरी। जयपुरी बोले तो आपका ढूंढाणी भी इसी का ही नाम है, देखना, ये भी याद रखना है आपको। फिर पश्चिमी राजस्थानी, ये आपकी क्या हो जाती है? मारवाड़ी हो जाती है, ठीक है। एंड दक्षिण में आपकी मालवी, ठीक है। मेव जाति के चलते ही इसका नाम क्या बना? मेवाती बना, देखना, इसको आपने ध्यान रख लेना है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। और अगर आपको राजस्थानी की बात करें तो राजस्थानी से आपको याद रख लेना है कि ये क्या रहेगी आपकी ट वर्ग बहुला हो जाएगी, ठीक है। ये आपकी जो राजस्थानी बोली रही है, इसमें भी आपको याद रख लेना है मारवाड़ी वगैरह जो रही हैं ये ज्यादातर क्या आ जाती है आपकी ओकार बहुल में आती हैं, इनको भी आप ध्यान में रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाएगा, ठीक है। तो राजस्थानी क्या हो जाएगी आपकी ओकार बहुल और ट वर्ग बहुला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है, यहाँ पर आपको गलत मिलान बताना है कि कौन सा है, तो गलत मिलान का चयन करना है आपको। ये प्रश्न बहुत ही आसान है और इसको मैंने बिल्कुल ट्रिक के जरिए भी आपको बताया था। अब अगर आपको नहीं है याद तो फिर याद तो रखना पड़ेगा, है ना। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसको आपने मतलब पांच सेकंड में आप इसको आंसर कर लेंगे अगर आपको इसकी ट्रिक पता हो। देखिए तीन लोगों ने कर भी दिया, तीन ही सेकंड से पहले पहले कर लिया तीन लोगों ने, बाकी लोग कब करेंगे, ठीक है। बाकी लोग अभी सोच लीजिए, जिनको अभी नहीं था ये याद वो लोग इसको एक बार फिर से देखिए कि क्या होना चाहिए इसमें, ठीक है। बहुत ही मजेदार सीरीज हो रही है ये वैसे मेरे हिसाब से, जिस तरीके से कुछ लोग आंसर कर रहे हैं और कुछ लोग जो है वो नहीं दे रहे हैं। ऐसे करके आप इसको देखिए। शाबाश, एक आंसर नहीं आया है, बाकी लोगों ने आंसर कर दिए हैं। सीता, अंकुश, यामिनी, हरीश, बहुत बढ़िया। बावजूद उसके एक क्वेश्चन गलत कैसे हो रहा है? एक एक जो आंसर गलत, धीरज क्या है? वर्ग बहुला अभी तो किया हमने, पीछे वाले प्रश्न में डिस्कस किया और आप <laughs> इसी को ही कर रहे हैं गलत, है ना। ये कैसे हो गया? राजस्थानी ट वर्ग बहुला तो है, ठीक तो है, ठीक है। अवधि उदासीन आकार बहुला यानी कि वाकारांत है ये, आधी आकारांत और आधी वाकारांत, ठीक है, इसलिए ये आकारांत तो है लेकिन उदासीन है, ठीक है, कम है, ठीक है। ब्रज जो है ये वाकारांत नहीं है, ब्रज कैसी है? ब्रज ओकार बहुला है, ठीक है, ओकार याद रखिए, है ना। और कौरवी जो आपकी आकार बहुला ही थी, ठीक है, इसको याद रखना है, है ना। लेकिन यहाँ पर महत्वपूर्ण बात क्या थी? महत्वपूर्ण बात है यहाँ पर ब्रज, इसको याद रखने की ट्रिक भी तो हमने बनाई थी, ठीक है। कैसी ट्रिक बनाई थी देखिए, इसको हमने बनाई थी कि ओ से ओकार बहुला, ठीक है, ब्रजवासियों, ठीक है, ब्रजवासियों से हो गया ब्रज भाषा, कहाँ की? मारामारी में। यहां पर आपको याद रख लेना है बुंदेल, और यहां पर देखिए कन्नौज की मारा मारी में गढ़वाल और कुमायूं का माल भी गया। सिंपल सी बात है देखिए, ठीक है। ओ ब्रजवासियों, ओ से ओकार बहुला, ब्रजवासियों से ब्रजभाषा, बुंदेल से बुंदेली, कन्नौज से कन्नौजी, मारामारी से मारवाड़ी, गढ़वाल से गढ़वाली, कुमायूं से कुमाऊनी, मालवी से मालवी, और इस तरीके से आपके सारे के सारे ओकार बहुला जो परिवार है, परिवार नहीं सॉरी बोलियां हैं, वो निकल गई, ठीक है। तो अब आप इसको गलत नहीं करेंगे। वैसे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण कौन सी है, ये तीन है, ठीक है। इनको अगर आपने याद रख लीजिए, रख लिया तो समझ लीजिए आपका काम हो गया, ठीक है, क्योंकि ये तीन ही ज्यादातर आपको पूछी जाती हैं देखना, तो इन तीनों के बारे में तो आपको पता होना ही चाहिए, ठीक है। तो ब्रज क्या है आपकी उकार बहुला रहेगी, ठीक है, इनको आप ध्यान रखिए। और सारी की सारी उकार बहुला मैंने आपको यहाँ पर बता दी देखना कि कैसे आप इनको सिंपल वे में याद रख सकते हैं, ठीक है। धीरज गलत नहीं होना चाहिए ये देखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न आता है, बोली क्षेत्रों के आधार पर सही मिलान कीजिए, ठीक है। बोली क्षेत्रों का सही मिलान आपको करना है, तो इसके लिए आपको पोल नहीं रहेगा देखना, पोल इसमें आपको नहीं मिलेगा, ऐसे ही बता देता हूं। यहां पर जितने भी ये बोली क्षेत्र हैं ये सारे के सारे क्या हैं, सभी सही हैं। ये मैंने जानबूझ के रखा था ताकि आपको एक बार फिर से यहाँ पर क्या हो जाए, एक आपका रिवीजन जैसा हो जाए कि अगर बोली क्षेत्र से आपको प्रश्न पूछा जाता है तो उसको आप याद रखिए, ठीक है। तो इसको आप यहाँ पर ध्यान रख लेना कि इनका जो बोली क्षेत्र है उनको कैसे याद रख सकते। इसकी ट्रिक्स भी हमने बताई थी देखना, उसको याद रख लीजिए आप खुद से, ठीक है। रामपुर हो गया एंड बिजनौर हो गया और मेरठ हो गया, मुरादाबाद, सहारनपुर, गाजियाबाद इत्यादि, ठीक है। इसको आप याद रखिए, है ना, इसको आप याद रखिए, ये महत्वपूर्ण है देखना। कौरवी के ये क्या रहेंगे, आपके बोली क्षेत्र रहेंगे। अब इसको याद रखने की ट्रिक क्या थी, इसको याद रखने की सिंपल सी ट्रिक थी देखना कि जो बिजली की गरज से क्या हुआ, मेरा दिल राम की देह और मुर्दों का नगर जो है वो क्या होता, सिहर उठा था। तो उन्हीं उन्हीं में से ये चीजें थी बीच बीच में देखना। अब ये क्या है, जिस लोग जिसने सबसे पहली बार सुनी है तो उसके लिए बहुत अजीब सी बात हो रही होगी कि ये आखिर में कहना क्या चाह रहे हैं इसमें, है ना। तो आप पुराने लेक्चर्स देखेंगे तो वहां पर आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी कि क्या मतलब था इसका, कि बिजली से था बिजनौर, गरज से था गाजियाबाद, ठीक है। बिजली से बिजनौर था, गरज से था गाजियाबाद, ठीक है। बिजली की गरज से मेरा दिल, मेरा दिल से था मेरा से हो गया मेरठ, दिल से हो गया दिल्ली, ठीक है। और राम से क्या हो गया, रामपुर, राम की देह, देह से क्या था आपका देहरादून का मैदानी भाग, ठीक है। ऐसे था ना कुछ, तो ये भी आपको याद रख लेना है, है ना। एंड और जो मुर्दों का नगर था, मुर्दों से हो गया आपका मुरादाबाद, ठीक है। सीहर से हो गया सहारनपुर और नगर से था मुजफ्फरनगर। और इस तरीके से आपको ये सारे के सारे जो है इसके बोली क्षेत्र जो है वो पता हो जाने थे, ठीक है। तो कौरवी के आपको याद हो गए देखिए।
अब ट्रिक अगर देखनी है तो उसको पीछे वाले जो क्लासेस हैं उनको एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। आगे ये क्या कह रहे हैं कि ब्रजभाषा, इसके लिए भी हमने ट्रिक बनाई थी कि ओ ब्रजवासियों भरतपुर के करौली गांव में अब आम बिल्ली आटा खाएगी, ठीक है। देखिए भरतपुर से भरतपुर, ब्रजवासियों से ब्रजभाषा, ठीक है, याद रखना था, है ना। अ से अलीगढ़, ब से बदायूं, आगरा से, आम से आगरा, म से मथुरा, ठीक है, ऐसे करके कुछ थी ये, इसको आप वहां से देख लीजिएगा। इसके बाद यहां पर आता है देखिए अवधि, ये तीन बोलियां हैं जो महत्वपूर्ण हैं, इनके बोली क्षेत्र आपको जरूर पता होने चाहिए। इसमें आता है लखनऊ, बाराबंकी, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, बहराइच, अवधि, ये जो सारे के हैं, सारे अवधि के। लेकिन इसको भी याद रख लेने की एक ट्रिक है देखना कि इसमें हालांकि अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, वैसे मैंने अपने लिए तो हमने बनाई थी एक ट्रिक, उसमें क्या था, उसमें इस तरीके से था ये कि जो आपके अयोध्या के प्रतापी सुल्तान थे, देखिए लखन, ठीक है, लखन का मतलब है लक्ष्मण, ठीक है, लिखना है तो लिख लीजिए, चलिए यहाँ पर लिख लेता हूं, अगर आपको अच्छी लगे तो इसको याद रख लेना, अगर नहीं रहेगी याद तो रहने देना उसको, ठीक है। अयोध्या के प्रतापी मिर्जा सुल्तान लखन, ठीक है, ने सीता की राय से, ठीक है, उन फौजियों को फौजियों को गेंडों के जोन यानी कि इलाके से बाहर निकाला। अब देखिए ये बड़ी मजेदार बात है, देखना यहां पर देखिए अयोध्या के प्रतापी मिर्जा सुल्तान, ठीक है, ये क्या कह रहा है कि जो अयोध्या के सुल्तान हुए हैं बहुत प्रतापी थे, ये तो हम सब लोग जानते हैं भाई, अयोध्यावासी श्री राम की जन्मभूमि है, है ना। तो ये क्या कह रहा है, पहले तो हो गया आपका अयोध्या, अवध का एरिया जो रहा, ठीक है, प्रतापी से आपका प्रतापगढ़, ठीक है, फिर उसके बाद आपको याद रख लेना है, देखिए मिर्जा से मिर्जापुर, सुल्तान से सुल्तानपुर, लखन से लखनऊ, ठीक है, और लखन से ही आपको याद रख लेना लखीमपुर खीरी, यहां पर आया ना। उसके बाद देखिए सीता से सीतापुर, राय से रायपुर, उन से उन्नाव, ठीक है, फौजियों से फैजाबाद, गेंडा गोंडा से या सॉरी गेंडों से याद रख लेना जो आपका कौन सा स्थल रहा देखना, गोंडा, ठीक है, एंड उसके बाद कौन सा है जॉन, जॉन से आपका जौनपुर, इलाका से इलाहाबाद, बाहर से आपका क्या हो जाएगा बहराइच। तो अब ये ज्यादा बोली क्षेत्र हैं, अगर सारे के सारे नाम आपको याद रह जाएंगे तो अच्छी बात है, पर एक एक बारी का काम ये नहीं है, है ना।
आप ये सोचेंगे कि बिल्कुल एकदम से आपको याद हो जाएगी तो इतना इजीली नहीं हो पाएगा, लेकिन अगर आपका दिमाग बहुत ज्यादा शार्प है तो आप इसको इजीली समझ पाएंगे। अगर एक बार याद रख लिया तो बहुत ही सिंपल सा ये कि अयोध्या के प्रतापी मिर्जा सुल्तान थे, उन्होंने क्या किया, सीता की राय से जो है उन या उन उनकी जगह आप 19 भी लिख सकते हैं, ठीक है, 19 अगर उनाव रखने के लिए आप 19 फौजियों को क्या किया, गेंडों के जोन से यानी कि गेंडों के इलाके से इन्होंने बाहर निकाल दिया। बहुत सिंपल सी बात है देखना, है ना, अच्छी ट्रिक है। तो आपकी अपनी इच्छा है, जैसे अगर आप इसको याद रखना चाहें रख सकते हैं, क्योंकि इस तरीके से ट्रिक से पढ़ने से आपका जो एक तो सोचने समझने की क्षमता जो है वो बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये तीन बोलियां हैं, इन तीनों बोलियों को, क्योंकि ये इसलिए जरूरी है देखना, हमारे यूजीसी नेट में ये तीनों बोलियां बिल्कुल अच्छे तरीके से मेंशन करके लिखा है कि इसकी विशेषताएं और इससे संबंधित जो चीजें हैं वो आपको जरूर पता होनी चाहिए, ठीक है। तो इनको आप ऐसे याद रखिए कि अयोध्या के प्रतापी मिर्जा सुल्तान क्या करते हैं, लखन जो सुल्तान लखन है उन्होंने सीता से राय ली और क्या किया, 19 फौजियों को गेंडों के जोन से यानी कि उनके इलाके से उसको बाहर निकाल दिया उनको, है ना। अच्छी ट्रिक है देखना, इसको याद रख लीजिए, बस एक बार याद हो जाएगी फिर आप इसको कभी भी नहीं भूलने हैं, भूलने वाले हैं, ठीक है। अब देखते हैं अगले जो लास्ट ट्रिक है देखिए वो क्या है। इसको लास्ट वाले के लिए भी थोड़ी सी एक मजेदार अच्छी जैसी ट्रिक है देखना, उसको देखते हैं। लास्ट वाला क्या था, लास्ट वाला है आपके पास, एक बारी यहां पर देखिए, ये आपका शाहजहां, कानपुर, हरदोई, पीलीभीत, इटावा और फर्रुखाबाद, यह है कन्नौजी के बोली क्षेत्र। अब देखिए यहां पर आपको याद क्या रख लेना है कि कन्नौज के शाहजहां, ऐसे इसको आप याद रख लेंगे, कन्नौज के शाहजहां के कान पर हर पीली ईंट फुर्र हुई। अब देखिए कन्नौज के शाहजहां के कान पर हर पीली ईंट फुर हुई। अब देखिए कन्नौज से कन्नौजी, शाहजहां से शाहजहांपुर, कानपुर से कानपुर, हर से हरदोई, पीली से पीलीभीत, ईंट से इटावा, फुर्र से फर्रुखाबाद, ठीक है। तो इसकी भी एक अच्छी ट्रिक है देखना यहाँ पर कि जो आपके कन्नौज के शासक रहे यानी कि कन्नौज के जो शाहजहां रहे उनके कान पर हर पीली ईंट फुर हुई। मान लीजिए युद्ध भूमि है, राजा शासक तो जाते थे, लोगों ने क्या किया, सैनिकों ने ईंटें वगैरह मारना जो स्टार्ट कर लिया और उसके कान से वो फुर होके निकल गई आगे, ठीक है। इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं और ये भी एक मजेदार ट्रिक हो सकती है आपको कि समझने के लिए, है ना। तो ये थे आपके चार जो बोली क्षेत्र रहे हैं, इनमें से ऊपर के तीन हैं, ये अच्छा है, इनको आप ज्यादा अच्छे से याद रखिए, बाकी बात की जो है उनको याद रखने की जरूरत आपको इतने ज्यादा नहीं है। समझ में आ रही है बात की नहीं? मजा आया?
हम्म
यस सर, अच्छी है सर ट्रिक।
हम्म तो बस इसको नोट डाउन कर लीजिए, आप बोली क्षेत्र कभी नहीं भूलने वाले हैं, बशर्ते एक बार याद हो जाएगी। अगर याद नहीं हुई तो फिर जो है ये मजा नहीं आएगा इसमें आपको देखना, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद आगे क्या है। इसके बाद है अगला प्रश्न, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत किसने ताजुबेकी और निमाड़ी को स्वीकार किया है? ये प्रश्न भी आपको बताया हुआ है देखना, और ये बहुत ही आसान सा प्रश्न है वैसे। चलिए यहाँ पर आपको बताना है कि ये जो दो चीजें हैं, अन्य बोलियां जो हैं, ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत किसने रखी थी, ये आपको क्लास में बताया भी है देखना, और कितने लोगों ने इसको याद रखा है ये अभी पता लग जाएगा, अभी ही इस बात का पता आपको लग जाएगा। शाबाश। पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत किसने ताजुबेकी और निमाड़ी को स्वीकार किया है? यामिनी एंड सीता नेगी, दो ही लोगों ने इसको सही किया है, बाकी लोग नहीं कर रहे हैं, बाकी लोग कुछ अलग जवाब दे रहे हैं। देखिए तो यहां पर देखिए ये जो है ये था भोलानाथ तिवारी, ठीक है। भोलानाथ तिवारी ने क्या किया, इसके जो दो भेद कर दिए हैं। अच्छा, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत अन्य जो बोलियां आती हैं वो भी आपको पता होनी चाहिए। पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत टोटल कितनी बोलियां हैं? शाबाश। पश्चिमी हिंदी पांच बोलियां, उसमें मुझे आप आकार बहुला बता दीजिए कि कौन कौन सी हैं।
पाँच सर।
आकार बहुल कौरवी हो गई,
हरियाणवी,
हरियाणवी, ये दो ही है, है ना। बाकी जो तीन थी वो तो हमने पहले किसमें पढ़ ली, ओकार बहुला में पढ़ ली। कौन कौन बचेगी इसमें अब जो तीन है जो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती हैं? ब्रज, बुंदेली और कन्नौजी।
कन्नौजी।
और जो अठारह बोलियां मानते हैं वो इसमें कौन सी छठी बोली को भी ऐड करते हैं देखना, वो आपकी दक्षिणी हिंदी हो जाएगी, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। लेकिन सर्वमान्य मतानुसार सत्रह, इनको याद रखना है। इस तरीके से आपको ये प्रश्न भी याद रख लेना है। लेकिन भोलानाथ तिवारी जो है वो इसमें इन दो चीजों को भी ऐड कर लेता है, जो आपका ताजुबेकी और निमाड़ी रही हैं, इनको भी ये मानता है कि ये भी पश्चिमी हिंदी के की ही बोलियां रही हैं, ठीक है। तो इसको याद रखना है आपको देखना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, ब्रजभाषा के संबंध में जो सही कथन है उनका चयन आपको करना है कि इनमें से कौन सा जो सही है और कौन सा इसमें गलत है, ये आपको देखना है, ठीक है।
देखिए मान्यताओं को पढ़ लेते हैं। पहले पहल क्या बोल रहा है, इस बोली का आरंभिक रूप आदिकालीन साहित्य में पिंगल और मध्यकाल में भाखा नाम से मिलता है। पहला ये है। दूसरा है भुक्सा, अंतर्वेदी, डांगी इत्यादि ब्रजभाषा की मुख्य उपबोलियां हैं। तीसरा क्या कहते हैं कि ब्रजभाषा का अंतिम प्रौढ़ कवि सत्यनारायण कवि रतन है। चौथा कहते हैं कि बांकीदास ने ब्रजबुली शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था ब्रजभाषा के लिए। इस ब्रजबुली को आप सिंगल इन्वर्टेड में भी लिख सकते हैं। तो अब आपको बताना है कि इन चारों मान्यताओं में से कौन सी जो मान्यता यानी कि कौन सा कथन जो है वो बिल्कुल सही है, इसको आपको बताना है। आसान सा प्रश्न है और ये सारी चीजें हमने देखी हुई हैं, देखना ब्रजभाषा से संबंधित। तो आपको अब बताना है कि इसमें कौन से दो कथन जो है वो सही हैं, क्योंकि हर एक विकल्प में आपको क्या है, आपको जो है दो ही ऑप्शन दिख रहे हैं। ठीक है, शाबाश। इतना ही टाइम आपको देखना यूजीसी में जब आप जो ढंग का एग्जाम देने बैठेंगे तो वहां पर भी आपके पास इतना ही टाइम रहेगा। लगभग थर्टी सेकंड्स के अंदर अंदर आपने कोशिश करनी है कि इसको आंसर कर ही दें, तब तक आप इसको पढ़ भी लेंगे और उसको आंसर करने की कोशिश भी करेंगे। ठीक है, तो इस बोली का आरंभिक रूप आदिकालीन साहित्य में पिंगल और मध्यकाल में अंकुश और हरीश। बहुत बढ़िया। बाकी लोग क्या कर रहे हैं, बाकी लोग जो इधर उधर चले गए। यामिनी एंड सीता कह रहे हैं कि केवल दो और तीन सही हैं। दो तो ठीक था, दो तो ठीक है। एंड सी में कौन गया है, सी में धीरज गए हैं। धीरज कह रहे हैं कि केवल एक और तीन, एक ठीक है। ठीक है, आपका एक ऑप्शन ठीक है, दूसरे में आपने थोड़ा सा इधर उधर कर लिया खुद को। देखिए बोली का आरंभिक रूप जो था वो आदिकालीन साहित्य में पिंगल था, ठीक है, और मध्यकाल में इसका नाम भाखा हो गया। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि पिंगल से ही आपकी क्या बनती है देखना, आ, ये आ, राजस्थानी प्लस ब्रज जो आपकी पिंगल बनती है, ये ध्यान रख लेना है। लेकिन बाद में मध्यकाल में इसको नाम दे दिया क्या, भाखा। ठीक है, भुक्सा, अंतर्वेदी, डांगी, जादोवाटी, ये क्या रही हैं, ये इसकी अन्य उपबोलियां मानी जाती हैं। जबकि इसके अन्य नाम अगर आपको पूछे जाएंगे देखना वो कौन सी हो जाएगी, आपको याद रख लेना है कि जो आपका अंतर्वेदी इसे कहते हैं, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। इसके साथ ही साथ याद रख लेना है आपको ब्रजभाषा का अंतिम प्रौढ़ कवि सत्यनारायण कवि रतन नहीं थे। ठीक है धीरज, ब्रजभाषा का अंतिम प्रौढ़ कवि जो रहा वो कौन था, वो था जगन्नाथ दास रत्नाकर। ठीक है, रत्नाकर को कहते हैं देखना ब्रजभाषा का अंतिम प्रौढ़ कवि। और सेठ बांकीदास, ये जो बांकीदास रहे हैं देखना, इन्होंने ब्रजबोली शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग नहीं किया था, बल्कि जो ईश्वर चंद्र गुप्त रहे हैं, ठीक है, ईश्वर चंद्र, इन्होंने इसको क्या नाम दिया था? ब्रजबुली नाम दिया था। ठीक है, ये बात आपको यहां पर ध्यान में रख लेनी है, ये महत्वपूर्ण है देखना यहां से। और इस आधार पर आपका जो विकल्प नंबर कौन सा सही हो जाना चाहिए था, आपके पास जो विकल्प है देखिए आपके पास डी, ये बिल्कुल सही था। ठीक है, इसको आपने ऐसे याद रख लेना था। और यहां पर जो आपके पास नाम है देखना बांकीदास, बांकीदास ने जो नाम दिया था उसने दिया था डिंगल। ठीक है, ये नाम आपको पता रखना है। ठीक है, डिंगल नाम किसने दिया? सेठ बांकीदास, जो यहां पर रहा है। ठीक है, अगर हम कौरवी को यह नाम की बात करते हैं तो राहुल सांकृत्यायन ने दिया था। खड़ी बोली जो है वो लल्लू लाल ने उसको कहा था। ठीक है, ये चीज आपको याद रख लेनी है। और ईश्वर चंद्रगुप्त ने क्या कहा था, इसको ब्रजबोली नाम दिया था। ठीक है, इसको ध्यान रखना है आपको, ये भी महत्वपूर्ण हो सकता है आपको प्रश्न ऐसे बन जाए। तो अभी मुझे लग रहा है टाइम हो गया है फिलहाल। आगे हमारे पास दस प्रश्न बचते हैं, उन दस प्रश्नों को आप खुद देख लीजिएगा, स्टडी मटेरियल में मैं आपके साथ उनको शेयर कर लूंगा। अगर अभी आपने कुछ कहना है किसी ने इस प्रश्नोत्तरी को लेकर के, किसी का कोई और सुझाव है तो फिर आप कह सकते हैं, या एक दो प्रश्न और देख लें, सारे लोग बिजी तो नहीं है। पच्चीस तक कर लेते हैं, देख लेते हैं ना, आपने कहना तो कुछ नहीं वैसे, है ना।
सर देख लेते हैं।
चलिए जल्दी जल्दी देखते हैं उनको, सारे ही कंप्लीट कर लेंगे एक बार तो। ठीक है, यहां पर क्या है देखिए, यहां पर है आधुनिक काल के आरंभ में शिष्ट समाज में दो तरह की भाषा प्रचलित थी। एक तो थी खड़ी बोली का सामान्य देशी रूप और दूसरा वह दरबारी रूप जो मुसलमानों ने उसे दिया। यह कथन किसका है? चलिए देखते हैं कितने लोगों को यह कथन पता है। ठीक है, यहां पर आपको बताना है कि इसमें क्या पूछा है, देखना यहां पर पूछा गया है कि जो भाषा के संदर्भ में कथन है यह कथन किसका था। शाबाश, ये तो आसान सा कथन है, बहुत ही इजी कथन है ये, और ऐसे कथन बार बार आपको नहीं मिलेंगे देखना। अंकुश एंड धीरज राणा, जब कुछ समझ ना आए तो किसकी ओर जाना? धीरज राणा, तब जाना रामचंद्र शुक्ल की ओर। ठीक है, तो रामचंद्र शुक्ल ही इसका आंसर था। ये क्या कहते हैं कि आधुनिक काल के आरंभ में समाज में दो तरह की भाषा प्रचलित हो गई थी, खड़ी बोली का सामान्य रूप, ठीक है, जो हिंदी के रहा, और दरबारी रूप जो मुसलमानों ने उसे दिया।
सर पढ़ा तो था मैंने कहीं ये।
हाँ, ये हमने किया है। <laughs> ये शुक्लवाणी में भी मैंने आपको बता दिया है, उसमें भी देखिएगा शायद, है ना।
सर।
एंड बाकी किताब में आपने जरूर पढ़ा होगा, मिलेगा आपको ये प्रश्न कहीं, क्या पता शायद पुराने पेपर में पूछा गया हो, ठीक है। रामचंद्र शुक्ल, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। नवीन चंद्र राय, इसकी एक पंक्ति रही है देखना, ये भी उर्दू के लिए क्या कहता था कि वो मुसलमानों की भाषा है, देखना, ठीक है। तो नवीन चंद्र राय से आपको जरूर इसकी पंक्ति को देखना, ये हमने डिस्कस की हुई है देखना, जब हम हिंदी उर्दू विवाद की बात कर रहे थे देखना बीच में, उस वक्त हमने इस पंक्ति को पढ़ा था उनकी। लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने भी कहा था देखना, इसने क्या बोला कि आर्य समाज जो रहा है और अन्य जो धार्मिक आंदोलन रहे उनके कारण क्या रहा, हिंदी भाषा और गद्य शैली का विकास हुआ, ये उसने निर्विवाद माना है, ठीक है। तो इस पंक्ति को भी आप याद रखिएगा, लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने कहा है, ठीक है। एंड फिर उसके बाद आता है बाल मुकुंद गुप्त। तो बाल मुकुंद गुप्त से भी आप देखते हैं कि इन्होंने भी जो बेमुहावरा बात कही थी देखना, इसको कहा था उर्दू को, ठीक है। तो जो आपका न्यायालय की भाषा थी उस वक्त की, है ना, उसको लेकर के इसने एक कथन रखा है, वो कथन भी हमने पढ़ा है, तो उसको भी आप थोड़ा सा देख लीजिएगा कि कौन सा है वो, है ना। महत्वपूर्ण नाम है ये सारे ही जिन्होंने उसके बारे में कहा है। बाकी दो नाम और आते हैं, उनकी पंक्तियां भी याद देख लेना। राजा लक्ष्मण सिंह, है ना, हिंदी उर्दू की ये बात करता है देखना, उसमें भी आपको याद रख लेना है। एंड राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, उसको भी देखिएगा। इन सब ने भाषा से रिलेटेड चीजें जो है वो जरूर कही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, इनमें से सही क्रम आपको बताना था कि सही क्रम इनमें से कौन सा है। चलिए देखते हैं कितने लोगों को ये बात में पता है और किस किस को ये नहीं है मालूम। क्रमानुसार वाले प्रश्न आपको आते हैं देखना जरूर, इनको आप देखते रहिए। सही क्रम इनमें से क्या होना चाहिए। अंकुश एंड हरीश, दो लोगों ने ठीक किया है, बाकी लोगों ने कुछ इधर उधर कर दिया। चलिए एक बार देखते हैं इसको क्या होगा इसका। देखिए सबसे पहले मुल्ला वजही की सबरस आ जाएगी यहाँ पर, सत्रह सौ ये सोलह सौ पैंतीस के आसपास की ये रचना मानी जाती है देखना, इसको याद रखिए। दूसरे नंबर पर रानी केतकी की कहानी, वैसे ये सत्रह सौ अंठानवे से लेकर के अठारह सौ तीन तक थी, तो हम इसको सत्रह सौ अंठानवे मानेंगे। और जो प्रेम सागर है देखना, प्रेम सागर लल्लू लाल की रही, ये अठारह सौ की है, ठीक है। और लास्ट में आपका सुख सागर आ जाएगा, तो सुख सागर अठारह सौ अठारह की हो जाएगी, ठीक है। तो इस आधार पर ये आपका क्या हो जाना चाहिए था, विकल्प नंबर डी हो जाना चाहिए था। लेकिन अगर हम सही तरीके से अगर इसको करने की कोशिश करें तो फिर आपको क्या याद रख लेना है, तो इसमें आप सबसे पहले सबरस को रखेंगे, सबरस के बाद आप प्रेम सागर को रख सकते थे क्योंकि 1800 में, क्योंकि रानी केतकी की कहानी जो उसके बाद रही, लेकिन यहाँ पर दिए गए विकल्पों के अनुसार हमें इसको ऐसे ही याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आप करना चाहें तो ऐसे इसको कर सकते हैं, क्योंकि रानी केतकी की कहानी को आगे धकेल दीजिए, प्रेम सागर को पीछे ला लीजिए, है ना, और सुख सागर तो खैर आपकी लास्ट में रहेगी ही रहेगी, तो इस आधार पर ये सही हो जाएगा। अदरवाइज आपको यहाँ से ऐसे इनको आगे पीछे कर लेना, ठीक है, ये देखना आपने, ओके, याद रखिए। सबरस मुल्ला बजही, रानी केतकी की कहानी, उदयभान चरित दूसरा नाम रहा इसका, एंड ये इंशाअल्लाह खां की रही। प्रेम सागर लल्लूलाल की थी और सुख सागर जो है सदा सुखलाल नियाज की रही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हिंदुस्तानी नाम किसने दिया है? ये प्रश्न तो बहुत ही आसान है, इसमें कोई चीज मैं आपको नहीं बताऊंगा, है ना, इसमें आपको जल्दी से इसको करना है बस, नहीं तो क्लास में फिर खत्म ही हो जाएंगे सारे लोग, <laughs> कोई बचेगा ही नहीं, ठीक है। तो यहां पर हिंदुस्तानी नाम किसने दिया ये आपको बताना है। शाबाश, अभी तक आंसर नहीं आया है, दो लोगों का आंसर नहीं आया है। हिंदुस्तानी नाम किसने दिया है? यामिनी, सीता नेगी, हरीश एंड अंकुश, बहुत बढ़िया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सब लोगों ने ठीक किया है वैसे, बाकी लोग भी इसको कीजिए जो लोग नहीं कर रहे हैं। देखिए, हिंदुस्तानी नाम किसने दिया था? अंग्रेजों ने दिया था, ठीक है। किसने माना ये? जॉर्ज ग्रियर्सन और धीरेन्द्र वर्मा दोनों ने दिया माना, ठीक है, इसको आपने याद रखना है। चलिए नेक्स्ट आता है यहाँ पर, कौन सी भारोपीय परिवार की भाषा इनमें से नहीं है? ये तो बिल्कुल बच्चों वाले प्रश्न है, ये तो आपको इजीली पता होने चाहिए, है ना। ये हमने बिल्कुल अच्छे से पहले पढ़ लिया था, इसको याद रखिए, है ना। कौन सी भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? इसमें इतना क्यों सोच रहे हैं, मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा। अभी तक सिर्फ तीन लोग, आधे लोग ही आंसर कर रहे हैं, बाकी लोग नहीं दे रहे हैं जवाब। शाबाश, इसमें तो सोचने वाली बात ही नहीं है। ये प्रश्न तो खुद बोल रहा है कि मुझे कीजिए, है ना। सीता, यामिनी एंड अंकुश, बहुत बढ़िया, तीन लोगों ने इसका सही आंसर किया है, बाकी लोगों ने इसका आंसर गलत कर दिया है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कौन सी भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? तो ये है आपकी मलयालम। तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ किसमें आती हैं? द्रविड़ परिवार की तो है, ठीक है, यही तो था इसका आंसर। बाकी हिंदी, मराठी, गुजराती ये सारी की सारी क्या रहेंगी आपकी, इसमें आ जाएंगी। ओके, चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर लिपि का सही विकास क्रम क्या है? आपको बताना है कि जो लिपि रही उसका जो सही विकास क्रम, ये हमने पिछली वाली क्लास में ही पढ़ा था देखना। इस बार इसको तो हमने अभी पिछली वाली क्लास में ही पढ़ा है और ये प्रश्न आपको पुराने पेपर में भी पूछा गया है देखना, है ना। ये आप आई थिंक 2017-18 वाला जो पेपर होगा उसमें देखिएगा, और जो आपको पीछे के जितने भी पुराने लेक्चर्स हैं, लेक्चर्स नहीं सॉरी, जो आपका पुराने पेपर हैं 2004 से लेकर के 20 तक के, उनको पढ़िए, उसमें भी आपको ये प्रश्न मिलेंगे, ठीक है। जो भाषा से रिलेटेड हैं, लिपि से रिलेटेड हैं या अन्य जो प्रश्न हैं, इनसे आपको और ज्यादा प्रश्न बन सकते हैं, ठीक है, उसको भी देखते रहिए। चलिए तो यहाँ पर देखते हैं कितने लोगों को ये आंसर पता होगा इसका। अंकुश, यामिनी, हरीश, बहुत अच्छे। यहाँ पर है आपका, देखिए लिपि का सही विकास क्रम। सबसे पहले ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी से ही आपका क्या निकला, गुप्त लिपि, गुप्त से सिद्धिमात्रिका, यानी इसको हम क्या कहते हैं देखना, जो आपका कुटिल, इसी को नाम है दिया गया है देखना, कुटिल लिपि, और लास्ट में हमारी देवनागरी लिपि। ये तो देखना ही था आपको कि ब्राह्मी कहाँ है, क्योंकि ब्राह्मी से ही तो आगे सारी निकली है ना, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, याद रखिएगा इस क्रम को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ? राजभाषा अधिनियम, ये भी हमने एक दो दिन पहले ही पढ़ा था, तो इसको भी आप जल्दी से कर लीजिए। राजभाषा अधिनियम वाला जो प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न है देखना, ये यहाँ से भी लास्ट एक दो साल पहले आपको प्रश्न पूछे गए थे देखना, कि इनको क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा था, राजभाषा अधिनियम हो गया, संकल्प हो गया, नियम हो गया, ठीक है, तो उनको आपने देखना है। शाबाश शाबाश शाबाश। यामिनी एंड हरीश और बाकी लोग इसको गलत क्यों कर रहे हैं? धीरज एंड अंकुश एक ही तरफ। अच्छा, राजभाषा अधिनियम 14 सितंबर को हुआ था। 14 सितंबर को उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ था? इस दिन तो हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्राप्त हुआ था, है ना, कि हिंदी राजभाषा होनी चाहिए, ठीक है, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास। और जो आपका 14 सितंबर उन्नीस सौ तिरपन था, इस दिन क्या हुआ? इस दिन हिंदी दिवस मनाएगा सबसे पहले। ये तो होना ही नहीं था, ये क्लास आपने नहीं देखी है अंकुश, इसको एक बार फिर से दुरुस्त कीजिए अपने नॉलेज को, है ना, ये महत्वपूर्ण है, देखना इसको गलत नहीं करना है। 7 मई उन्नीस सौ तिरसठ ये था आपका जिस दिन आपका राजभाषा अधिनियम जो है ये पारित हुआ, ठीक है। और ये संशोधित कब हुआ, कौन बताएगा? संशोधन कब हुआ इसमें? उन्नीस सौ
1967 में।
हाँ सड़सठ में, ठीक है, याद रखिएगा इसको। और फिर उन्नीस सौ अड़सठ में क्या बना?
राजभाषा संकल्प।
राजभाषा संकल्प। और 1976 में क्या बना?
राजभाषा नियम।
नियम। कितने नियम बताए गए हैं उसमें?
बारह।
शाबाश, बारह। यस, ठीक है, ओके, इनको याद रखिएगा, है ना। और 1955 में क्या चीज हुई?
राजभाषा आयोग गठन।
आयोग का गठन। और 1961 में क्या हुआ? शाबाश,
विधायी आयोग और तकनीक आयोग।
हाँ, जो दो स्थायी आयोग बने इसमें, है ना, इनको भी याद रखिएगा। ओके, महत्वपूर्ण है देखना ये। चलिए, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, लिपि सुधार के प्रयासों का सही क्रम क्या है? जो लिपि सुधार के प्रयास किए गए, देखना, संस्थागत प्रयास जो हुए उनका जो सही क्रम था वो क्या था? चलिए, इसमें आपको शायद टाइम कम रहा होगा क्योंकि ये चीजें हमने अभी पिछले कल ही पढ़ी थी, लेकिन जो पिछले कल पढ़ा है वो थोड़ा सा ज्यादा ताजा होगा मेरे हिसाब से, है ना। तो चलिए इसको देखते हैं कितने लोगों को ये पता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बताना है कि लिपि सुधार के जो प्रयास हुए हैं उनमें से कौन-कौन सी समितियां जो रही, कौन सी परिषदें जो रही हैं जिनका योगदान रहा और ये कब कब रही, इनको आपको देखना है। अंकुश एंड धीरज, अंकुश और धीरज साथ में तो नहीं बैठे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे गलत करेंगे तो दोनों गलत करेंगे एंड सही करेंगे तो बिल्कुल सही करेंगे। ठीक है, चलिए देखिए, सबसे पहले आई काका कालेलकर समिति 1935 में, ठीक है। उसके बाद नरेंद्र देव समिति, ये रहा आपका उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है। उसके बाद बना लिपि सुधार परिषद, ये उत्तर प्रदेश की जो सरकार रही उसके द्वारा, ठीक है। एंड ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका लिपि सुधार परिषद उन्नीस सौ तिरपन, यही रहेगा ना, यस, ये रहेगा इसका क्रम, है ना। इसको आप ध्यान रखिए। तो ये है महत्वपूर्ण चीजें, इनको आपने ध्यान रख लेना था। लिपि सुधार से रिलेटेड प्रश्न भी एक बार आपको आता है। अच्छा, एक प्रश्न और है आपको कि ऐसे कौन से भारतीय रहे हैं जिन्होंने देवनागरी लिपि का विरोध किया और उसके स्थान पर जो है रोमन लिपि को अपनाने का उन्होंने सुझाव प्रस्तुत किया।
सुनीति कुमार चटर्जी।
हाँ, सुनीति कुमार चटर्जी, यस, बहुत बढ़िया। सीता पढ़ तो रहे हैं, सीता एंड यामिनी, बाकी लोग नहीं पढ़ रहे हैं, क्या बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संसदीय समिति 1955, 59, ये एक और प्रश्न बन गया आपका। राजभाषा जो संसदीय समिति रही देखना, ये उन्नीस सौ उनसठ में बनी। इन्होंने कुछ सुझाव दिए थे, ठीक है, और उन सुझावों में आपको बताना है कि कौन से शामिल थे और कौन सी चीजें जो है इसमें शामिल नहीं रही। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए एक बार देख लेते हैं। पहला सुझाव है उन्नीस सौ पैंसठ के बाद हिंदी प्रधान भाषा होनी चाहिए।
एक चीज। दूसरा सुझाव क्या था? केंद्रीय सेवाओं में परीक्षाओं के माध्यम के रूप में अंग्रेजी व हिंदी को माध्यम बनाया जाए। तीसरा क्या है? उच्च न्यायालयों के निर्णयों, आदेशों इत्यादि को स्थानीय भाषाओं में दिया जाए। और चौथा क्या है? 45 वर्ष की उम्र के ऊपर की उम्र वाले सरकारी कर्मचारियों को हिंदी के प्रशिक्षण से छूट देनी चाहिए। तो यहां पर आपको बताना है कि इनमें से आपका आ, सही कौन सा है, मतलब सुझाव कौन से जो एग्जैक्टली इसमें रहे हैं वो आपको बताने हैं। अब आई थिंक आपने अभी तक के लिए समझ भी लिया होगा प्रश्न को और इसका आंसर क्या है वो भी आपने कर लिया होगा। चलिए देखते हैं कितने लोगों को ये पता है, है ना। और ये सुझाव जो भी रहे हैं देखना, जो संसदीय समिति ने प्रस्तुत किए थे ये हमने देखे थे, ठीक है। इसको आपको देखना है। शाबाश, बहुत बढ़िया। इसमें लगभग 90% लोगों ने आंसर किया है। सरिता आंसर नहीं कर रहे हैं, पता नहीं क्यों नहीं कर रहे हैं। अंकुश बहुत बढ़िया, 0.5 सेकंड, क्या बात है। और हरीश ने ज्यादा टाइम ले लिया। चलो अच्छी बात यह है कि अच्छा सही किया आपने आंसर। तो यहां पर देखिए 1965 के बाद हिंदी प्रधान भाषा होनी चाहिए, ये इसमें बिल्कुल एग्जैक्टली बात थी। केंद्रीय सेवाओं में परीक्षाओं के माध्यम के रूप में उसने संसदीय समिति ने सुझाव दिया कि हिंदी को नहीं होना चाहिए उसमें, भाई ये अंग्रेजी ही होना चाहिए, ठीक है, अंग्रेजी माध्यम बनाया जाए, ये चीज आपको याद रख लेनी थी, हिंदी नहीं था वहां पर, ठीक है। उच्च न्यायालयों के निर्णयों और आदेशों इत्यादि को स्थानीय भाषाओं में भी दिया जाए, नहीं, उच्च न्यायालय के निर्णय आदेशों को भी अंग्रेजी में ही रखा गया था उसमें, ठीक है। लेकिन यहां पर जो ये वाला था कि 45 वर्ष के ऊपर की उम्र वाले जो सरकारी कर्मचारी हैं उनको हिंदी प्रशिक्षण में छूट दी जानी चाहिए, ये इसमें बात थी, ठीक है। इसको याद रख लेना। तो एक और चार इसमें क्या हो जाएगा, ये बिल्कुल सही हो जाएगा, बाकी दो और तीन जो है वो गलत हो जाएगा। इस बात को याद रखिए आप, है ना, महत्वपूर्ण है ये, इसको देखना पड़ेगा आपको। तो चार तो यही सुझाव हो गए, एक दो सुझाव और रहेंगे उनको भी आप साथ में देख लीजिएगा। तो यहां पर विकल्प नंबर डी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट प्रश्न आता है यहां पर देखिए आपकी स्क्रीन पर है, राज्य विधानमंडलों की भाषा का उपबंध किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो ये प्रश्न भी बहुत ही आसान है। तो जितने भी आपके उपबंध वगैरह हैं देखना, यहां से प्रश्न आपको जरूर मिलता है। तो यहां पर आपको देखना है कि टोटल जो अनुच्छेद थे वो आपके कितने रहे हैं। ये मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि टोटल जो अनुच्छेद हैं वो 11 हैं। अब इन 11 में से राज्य की विधानमंडलों की भाषा का जो प्रावधान है वो किस अनुच्छेद में है, तो ये आपको बताना है। और ये भी हमने सारी की सारी चीजें पढ़ी हैं और पेपर में आप देखेंगे ऐसे ही प्रश्न आपको रहने वाले हैं, ठीक है। कुछ भी आपको इधर उधर नहीं होने वाला है, तरीका यही रहेगा। प्रश्न आपके लिए हो सकता है कि और हो सकते हैं, लेकिन तरीके से तो इसी तरीके से ही प्रश्न बनेंगे, चाहे आप पेपर दे के देख लीजिएगा, है ना। तो राज्य विधानमंडलों की भाषा का उपबंध, अंकुश, सीता, यामिनी एंड हरीश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक, एक आंसर गलत कौन कर रहे हैं? हाँ धीरज गलत कर दिया इसको, है ना। अनुच्छेद 210 था इसका, 120 किससे था? 120 तो आपका जो संसद था उससे रिलेटेड था, ठीक है, संसद से रिलेटेड है ना। और 210वां जो है वो राज्य से रिलेटेड है। और अनुच्छेद 343 जो है ये संघ से रिलेटेड होगा। 351 जो है संघ का दायित्व क्या रहेगा, हिंदी भाषा का जो प्रचार प्रसार करना रहेगा, ठीक है, ये आपका यहां पर आ जाना चाहिए। तो इसको आप एक बार फिर से देखिए कि इसमें क्या आंसर होगा, ठीक है। और अगला प्रश्न हम देखते हैं, इसके बाद क्या है, इसके बाद है यहां पर सही मिलान नहीं है, ये आपको बताना है कि इनमें से सही मिलान कौन सा नहीं है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना ये वाला प्रश्न भी कि इसमें से आपको बताना है कि इनमें से सही कौन सा नहीं था। राजभाषा आयोग उन्नीस सौ तिरपन, वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग उन्नीस सौ इकसठ, प्राधिकृत पाठ यानी कि केंद्रीय विधि अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर और राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर। अब ये आपको बताना है यहां पर कि इनमें से सही क्या नहीं है। ये प्रश्न तो बहुत ही आसान है। शाबाश। ओके, ये ये लगभग सबने ठीक किया है, बहुत बढ़िया। अंकुश, यामिनी, सीता नेगी, धीरज राणा, बहुत अच्छे। लेकिन यहां पर हरीश गलत साइड चले गए, ठीक है, गलत साइड चले गए। यहाँ पर राजभाषा आयोग, ये हमने पीछे डिस्कस किया, अभी थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया था, है ना। बाकी तो सारे ऐसी की ऐसी ही थी, है ना। तो इसको आप देखिए, ओके, इसको देखिए आप, है ना। ये तो हमने कर लिया था, पहले ही कर लिया था। अच्छा, पीछे वाले क्वेश्चन में एक चीज कोई छूट गई है क्या? छूटना क्या था? हाँ, ये आपको सिंपली ऐसे याद रख लेना था। देखिए इसमें भाग छह में है ये, भाग 6 में, ठीक है, अनुच्छेद 210। और अनुच्छेद 120 किसमें आता है, जो संसद वाला है, भाग 5 में, ठीक है। और बाकी जो चीजें हैं ये आपकी किसमें आती हैं, भाग 17 संविधान के जितने भी अनुच्छेद हैं वो भाग 17 के अंतर्गत हैं, ठीक है। ये चीज याद रखना है साथ में आपको इसमें। नेक्स्ट क्या था, नेक्स्ट है आपके पास आखिरी प्रश्न।
सर
हाँ जी,
सर ये अनुच्छेद 210 पीछे क्वेश्चन करना सर।
एक मिनट।
सर ये अनुच्छेद 210 क्या बोलते हैं, राजभाषा से संबंधित है ना?
हाँ हाँ, राजभाषा, राज्य की जो विधानमंडल है, मतलब जो आपकी विधानसभाएं हैं, वहाँ पर अगर कोई व्यक्ति अपनी आम भाषा में यानी कि अपने अपनी बोली में भी अगर करना चाहे तो वहां का जो राज्यसभा का, राज्यसभा नहीं सॉरी, विधानसभा का जो अध्यक्ष है वो उसको अनुमति दे सकता है कि वो अपनी लैंग्वेज में भी बात कर सकता है, ठीक है। नहीं आया समझ धीरज?
क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं था सर ध्यान से। सर क्वेश्चन नहीं देखा था ध्यान से सर, भाषा भाषा का शब्द छूट ही गया था सर।
हाँ, इसको देखिए, हाँ इसको एक बार देखिए, फिर से देखिए इसको, है ना, महत्वपूर्ण है। भाग का भी सम, आपने ध्यान रख लेना कि ये भाग 6 में है और 120वां जो अनुच्छेद है वो भाग 5 में है और बाकी जो 343 से 351 वाले हैं वो भाग 17 में है, ठीक है। इनको भी साथ में याद रखिए। टोटल ये कितने हैं आपके, 11 उपबंध हैं इसमें जो ध्यान रखने हैं। चलिए आखिरी प्रश्न आप सब लोगों के लिए है, इसका आंसर आपको अपने अपने हिसाब से करना है कि इसका आंसर क्या होना चाहिए, ठीक है। चलिए मैं आपके सामने पोल ऐसे रख रहा हूं फिलहाल, पर डी के बाद ई तो है ही नहीं मेरे पास ऑप्शन, आपको ऐसे ऐसे खुद से आप ऑब्जर्व करना है अपने आप को, ये आपके लिए अपने लिए ही प्रश्न है, ठीक है। चलिए फिर भी अगर कोई डिमांड कर रहा है तो ये मैंने आपको डाल दिया कि आप जो है इस प्रश्नोत्तरी को देख करके कैसा महसूस कर रहे हैं। हम्म। तीन लोग तो कह रहे हैं और कुछ और भी कुछ आंसर आने चाहिए इसमें, तो सब लोग आंसर कीजिए, जिसने नहीं भी किया आंसर वो भी कर दीजिए कि क्या था इसमें, है ना। चलिए ये प्रश्नोत्तरी में भाग लेने के बाद आपने कैसा महसूस किया, अच्छा लगा, बुरा लगा, ठीक है, तो ये आपको बताना है। सीता, धीरज, अंकुश एंड यामिनी, ये चारों लोग क्या हैं, इसको प्रश्नोत्तरी के देने के बाद उत्साहित हैं एंड एक आंसर अलग भी हुआ है, डी की तरफ भी गए हैं कुछ लोग। तो हरीश कह रहे हैं कि अभी असंतुष्ट हैं वो। चलिए संतुष्टि वैसे होनी भी नहीं चाहिए, पर अपना इसको देखिए नेगेटिव वे में नहीं लेना है आपको, बिल्कुल पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना है।
सर
हाँ
मैंने तो ए और ई करना था सर दोनों।
<laughs> ए और ई करना था। चलिए ये भी अच्छा है, ये ई मेरे पास ऑप्शन देने के लिए था नहीं, तो अगर ए और ई है तब तो ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि जब तक हम इस चीज़ को नहीं करेंगे तब तक हम आगे कैसे बढ़ेंगे, है ना? तो उत्साहित रहना पड़ेगा और हमेशा मेहनत करते रहना पड़ेगा, है ना? उत्साहित आप ऑलरेडी होंगे जब आप हमारे साथ हैं, तो ये तो हमारी टैगलाइन भी है, नई ऊर्जा नई स्फूर्ति, है ना? ये तो ज़रूरी रखनी ही रखनी है, तभी आगे बढ़ेंगे। चलिए पहला यूनिट हमने खुशी-खुशी समाप्त कर लिया है और इसमें जो भी चीजें थी लगभग लगभग हमने सारी कंप्लीट कर ली हैं, और जो चीजें अब छूट जाती हैं इनमें देखना, उनको हम आगे देखेंगे विस्तार से। इन 30 प्रश्नों से मैं समझता हूं हमारा जो पूरा का पूरा रिवीजन है पूरे यूनिट का, वो हमने अच्छे तरीके से कर लिया है। हर एक टॉपिक से हमने प्रश्न रखने की इसमें कोशिश की है। अगर कोई टॉपिक ऐसा है जो बीच में छूट गया है तो उसको एक बार आप फिर से देखिए, फिर से कोशिश कीजिए, खुद बनाइए क्वेश्चन, उससे आपको ज्यादा याद रहती हैं चीजें देखना। जब आप खुद क्रिएट करते हैं ना क्वेश्चन, तो ज्यादा आपको ज्यादा टाइम के लिए वो याद रहते हैं, ठीक है? तो यही चीज आपको करनी है।